हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक बहुत ही अमेजिंग Chinese drama explain करने वाली हूँ। ड्रामा के स्टार्टिंग में हम जियांग नाम की एक लेडी को देखते हैं जिसकी डिलीवरी हो रही होती है। वहीं बाहर उसका भाई खड़ा हुआ था जिसका नाम यू है। इसके बाद जियांग एक लड़की को बर्थ देती है। अगले सीन में उसका भाई उससे बोला, सिस्टर देखो तुम्हारी बेटी की वेस्ट पर एक बर्थ मार्क है। जियांग कहती है, मैं इसे देखना भी नहीं चाहती। यू कहता है, तुम ऐसा क्यों बोल रही हो, ये बच्ची तो इनोसेंट है। तभी वहाँ एक नर्स आती है तो यू उससे कहता है, ये बाहर इतना शोर क्यों हो रहा है, यहाँ कुछ हुआ है? तो नर्स कहती है, अभी अभी जिया फैमिली की डॉटर की डिफिकल्ट डिलीवरी हुई है, बड़ी मुश्किल से हमने उनकी जान बचाई है। जिया फैमिली का नाम सुनकर जियांग शॉक्ड हो जाती है। तभी नर्स कहने लगी, रिच लोग थोड़े डिफरेंट होते हैं, उनकी डिलीवरी के लिए बहुत बड़े डॉक्टर को बुलाया गया है। अगले सीन में जियांग अपनी बेटी को जिया फैमिली की डॉटर से चेंज करने के लिए ले जाती है। अब हमें फ्लैशबैक में एक सीन दिखाया जाता है जिसमें हम जियांग के बॉयफ्रेंड हान को देखते हैं। जब हान को पता चलता है कि जियांग प्रेग्नेंट है तो वो उससे कहता है, मेरी वाइफ भी प्रेग्नेंट है। ये सुनकर जियांग बोली, तुमने तो कहा था कि तुम्हें उसके साथ बेबी नहीं चाहिए। हान बोला, हाँ मैंने प्रोटेक्शन यूज किया था, लेकिन वो मेरी वाइफ है, तो अगर वो मेरे बेबी को बर्थ दे भी रही है तो इसमें क्या गलत है। ये सुनकर जियांग बोली, तो फिर मैं कौन हूँ? हान कहता है, तुम जानती थी कि मेरी एक वाइफ है, फिर भी तुम मेरे साथ रिलेशनशिप में रही, मैं तुम्हारी इस बेबी को एक्सेप्ट नहीं करूंगा। तभी जियांग उसे एक स्लैप मार देती है। तो हान उससे कहता है, ठीक है तुम मुझे स्लैप मार सकती हो, अब ये हाफ मिलियन रखो और अपना अबॉर्शन करवा लेना, और अब से हम दोनों की रिलेशनशिप खत्म। तभी जियांग उससे बोली, अगर तुम आज मुझे छोड़कर गए तो मैं तुम्हारी वाइफ को सब कुछ बता दूंगी। फिर हान उसे स्लैप मारकर कहता है, मेरी वाइफ जिया फैमिली की इकलौती डॉटर है और तुम एक पुअर लो क्लास लड़की। फिर जियांग बोली, तुम्हें वो कभी नहीं मिलेगा जो तुम चाहते हो। फिर हान उसे एक स्लैप मार देता है और उससे कहता है, अगर तुमने फिर से कोई प्रॉब्लम की तो मुझे ब्लेम मत करना। ये कहकर वो वहाँ से चला गया। जियांग ये सब याद कर रही होती है और अपने आप से बोली, हान तुमने मेरी पूरी लाइफ बर्बाद कर दी। फिर वो अपनी बेटी को उससे एक्सचेंज कर लेती है और कहती है, अब तुम मेरी बेटी को अपनी डॉटर की तरह पालोगे और तुम्हारी बेटी मेरे साथ पुअर फैमिली में सफर करेगी। तभी जाते हुए वो मिस जिया से टकरा जाती है। मिस जिया उससे कहती है, लगता है ये बच्चा रो रहा है। जियांग बोली, तुम्हें इससे क्या मतलब? ये कहकर वो मिस जिया की बेटी को लेकर वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में वो बारिश में वहाँ से जा रही होती है। तभी वहाँ पर उसका भाई यू आता है और उससे कहने लगा, तुम इतनी जल्दी यहाँ से क्यों जा रही हो, अभी तुम और तुम्हारा बेबी दोनों ही वीक है। तो जियांग कहती है, मेरे पास इतने पैसे नहीं है जो इस हॉस्पिटल में स्पेंड कर सकूं। ये कहकर वो एक टैक्सी में बैठकर वहाँ से चली गई। अब हमें कुछ साल बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ जिया फैमिली की बेटी थोड़ी बड़ी हो चुकी है और वो उसके साथ काम करने वाले लोग कहने लगते हैं, ये लड़की अभी बहुत छोटी है, तुम इसे इस तरह कैसे मार सकती हो, ये तुम्हारी डॉटर है या नहीं? फिर जियांग याओ की तरफ देखकर कहती है, तुम इतनी इनोसेंट होने का नाटक क्यों कर रही हो, मैं तुम्हें सबक सिखाती हूँ। ये कहकर वो उसे और मारने लग जाती है। तभी वहाँ जियांग का भाई यू आकर उसे बचा लेता है और उससे कहने लगा, तुम ये सब क्या कर रही हो, याओ याओ तुम्हारी बेटी है और तुम इन्हें इतने साल से मारती आ रही हो, ये कुछ ज्यादा हो रहा है। जियांग बोली, ये मेरी डॉटर नहीं है। यू कहने लगा, सिस्टर आप गुस्से में ऐसा कैसे बोल सकती हैं? फिर याओ याओ रोते हुए कहती है, mom I am sorry, please मुझे माफ कर दो। तभी यू उससे कहता है, फिक्र मत करो, तुम्हारे अंकल तुम्हारे साथ हैं। फिर जियांग गुस्से में उससे कहती है, मुझे तुम्हारी जैसी लड़की को बर्थ देना ही नहीं चाहिए था। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में यू उसकी चोट पर दवाई लगा रहा होता है और उससे कहता है, मॉम ने तुम्हें कहाँ हिट किया है, मैं तुम्हें मेडिसिन लगा देता हूँ, वरना यहाँ स्कार्स रह जाएंगे। ये सुनकर याओ उन्हें अपनी वेस्ट दिखाती है।
जिसे देखकर यू अंकल कहते हैं, तुम्हारी वेस्ट पर एक बर्थ मार्क था। याओ याओ बोली, नहीं मुझे तो कोई बर्थ मार्क नहीं है, आपको जरूर कोई मिस्टेक हुई होगी। अंकल कहते हैं, मुझे कैसे मिस्टेक हो सकती है, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा था, है ना सिस्टर? तो जियांग कहती है, इसे कोई बर्थ मार्क नहीं था, जरूर वहाँ थोड़ा ब्लड लगा होगा जो धोने के बाद साफ हो गया। यू अंकल कहते हैं, सिस्टर प्लीज आप अपना गुस्सा याओ याओ पर मत निकाला करो। तभी याओ याओ उनसे बोली, अंकल आप मेरी मॉम के साथ आर्ग्यू मत करो, उनकी हेल्थ भी ठीक नहीं है। ये सुनकर यू अंकल जियांग से बोले, देखो तुम्हारी बेटी तुम्हारी कितनी फिक्र करती है। इसके बाद हमें जिया फैमिली का सीन दिखाया जाता है, जहाँ वो लोग अपनी बेटी यूनिंग का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं कि वो उसकी असली बेटी नहीं है। तभी यूनिंग के ग्रैंडपा उससे बोले, यूनिंग इसे खोलो और देखो ग्रैंडपा तुम्हारे लिए क्या गिफ्ट लेकर आए हैं। उन्होंने उसे गिफ्ट में एक प्रॉपर्टी दी थी। तभी यूनिंग की मॉम मिस जिया ग्रैंडपा से बोली, यूनिंग अभी बहुत छोटी है, इसे गिफ्ट में ये सब देने की क्या जरूरत थी? तो ग्रैंडपा कहते हैं, क्या हुआ अगर वो छोटी है तो, है तो हमारी फैमिली की वारिस ही। फिर वो यूनिंग से कहते हैं, चलो अब कैंडल बुझाकर विश मांगो। इसके बाद यूनिंग अपनी विश मांग लेती है। वहीं दूसरी ओर यू अंकल याओ याओ का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे थे, जिससे याओ याओ बहुत ज्यादा खुश थी। तभी उसकी मॉम जियांग बोली, अभी तो तुम बड़ी जोर जोर से रो रही थी, वो सब नाटक था ना तुम्हारा? तभी अंकल यू उससे बोले, सिस्टर अब तुम इसे इनफ डांट चुकी हो। तो जियांग उससे बोली, मैंने अभी तुम्हें तो कुछ कहा ही नहीं है, तुमने इसके लिए केक खरीद कर पैसे वेस्ट कर दिए। फिर यू अंकल याओ याओ से बोले, तुम अपनी मॉम के बारे में मत सोचो और जल्दी से कोई विश मांगो। याओ याओ कहती है, मेरी विश ये है कि मैं जल्दी से बड़ी हो जाऊं और बहुत सारे पैसे कमाऊं, जिससे अपनी मॉम को हैप्पीनेस दे सकूं। यू अंकल बोले, तुम्हें बस अपनी मॉम की फिक्र है, मुझे भूल गई। तभी याओ याओ उनके फेस पर केक लगा देती है और फिर वो दोनों ऐसे ही मस्ती करने लगते हैं। जियांग उन्हें देख रही होती है, फिर अपने मन में बोली, नहीं मैं सॉफ्ट हार्टेड नहीं हो सकती, ये मेरी नहीं बल्कि हान की डॉटर है जो मेरी डॉटर को मारना चाहता था, तो अब उसकी गलती की सजा उसकी बेटी को चुकानी पड़ेगी, ये लड़की यही डिजर्व करती है। अब हमें कुछ साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ यूनिंग को उसके ग्रैंडपा ने कार गिफ्ट दी थी। वहीं दूसरी ओर हम याओ याओ को देखते हैं, जिसे उसके अंकल ने एक इलेक्ट्रिक बाइक गिफ्ट में दी थी, जिससे अब वो डिलीवरी करने के लिए जाती है। तभी वो रेड लाइट पर रुक जाती है। उसके साइड में यीनिंग की कार खड़ी थी। वो दोनों एक दूसरे को देखने लगती हैं। याओ याओ उसकी तरफ स्माइल करती है, लेकिन यीनिंग कोई रिस्पॉन्स नहीं देती। फिर याओ याओ वहाँ से चली गई। अगले सीन में हम यीनिंग के ग्रैंडपा को देखते हैं, जो कॉल पर यीनिंग से कह रहे थे, आज तुम्हारी बर्थडे पार्टी है तो मैं कैसे लेट हो सकता हूँ। तभी उनकी कार से एक लड़के का एक्सीडेंट हो जाता है। फिर वो लड़का खड़ा होकर ड्राइवर के पास आकर बोला, तुम्हें ड्राइविंग करनी आती है या नहीं? देखो मेरा हाथ टूट गया है, अब बताओ तुम इसके लिए क्या पे करोगे? ड्राइवर बोला, तुम जानबूझकर हमारी कार के सामने आए थे। वो लड़का बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई ये कहने की कि मैंने चीटिंग की है? अगर आज तुमने पैसे नहीं दिए तो मैं यहाँ से हिलूंगा नहीं। तभी ड्राइवर उसकी कॉलर पकड़ लेता है, लेकिन वो लड़का बोला, मुझे अभी पैसे दो वरना मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। फिर वो ग्रैंडपा के पास जाता है तो ग्रैंडपा उससे कहते हैं, हम पार्टी के लिए लेट हो जाएंगे। तो वो लड़का बोला, लेकिन आप मेरे हाथ को तो देखो, मैं इसके लिए मेडिकल फीस कहाँ से पे करूंगा, मुझे बस दो हजार डॉलर्स दे दो, मैं चला जाऊंगा। फिर ग्रैंडपा उसे दो हजार डॉलर्स का चेक देने लगते हैं, लेकिन यूनिंग वहाँ आकर उसके हाथ से चेक छीन लेती है। वो आदमी गुस्से में बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे पैसे छीनने की? ये कहकर वो उसे स्लैप मारने वाला होता है। तभी याओ याओ बोली, तुम्हारा हाथ तो टूट गया था ना, फिर तुम मुझे हिट कैसे कर रहे थे? फिर वो लड़का बोला, चुपचाप से मेरा चेक वापस करो वरना फिर तुम मुझे ब्लेम ना करना। याओ याओ बोली, तुमसे तो अल्कोहल की स्मेल आ रही है और जितना मैं जानती हूँ ड्रंक करके ड्राइविंग करना तो इलीगल है ना, तुम्हें उसकी वजह से दो से तीन साल की जेल हो सकती है। चलो मैं इस बारे में अपने अंकल को कॉल करके पूछ लेती हूँ क्योंकि वो सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हैं। ये सुनकर वो लड़का उसके हाथ से फोन छीन लेता है और उससे बोला, मैं अनलकी हूँ जो आज तुमसे मिला, तुम्हें तो मैं बाद में सबक सिखाऊंगा। याओ याओ बोली, तुम मेरे सामने किसी ओल्ड मैन को बुली नहीं कर सकते। फिर वो ग्रैंडपा से कहती है, आप ठीक तो है ना, आपको कार से बाहर आने की जरूरत नहीं, ये लीजिए आपका चेक। उसे देखकर ग्रैंडपा बोले, इसका फेस तो बिल्कुल मिस जिया की तरह दिखता है। फिर याओ याओ कहती है, ग्रैंडपा आप डर तो नहीं गए? अगर आपका दोबारा ऐसे गैंगस्टर से सामना हो तो आपको स्ट्रॉन्ग बनना होगा। तभी ग्रैंडपा उससे कहने लगे, क्या तुम्हारे अंकल सच में सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हैं? याओ याओ कहती है, नहीं, वो तो मैंने उसे झूठ कहा था। ग्रैंडपा बोले, तो फिर तुम अभी किसको कॉल करने वाली थी? तो याओ याओ उन्हें फेक नंबर दिखाती है और फिर उनसे कहने लगी, अभी मुझे सामान डिलीवर करने जाना है। फिर वो उन्हें बाय बोलकर वहाँ से चली गई। फिर ग्रैंडपा अपनी कार से बाहर आते हैं और अपने असिस्टेंट से बोले, मैंने कुछ दिन पहले तुमसे यूनिंग की फिजिकल एग्जामिनेशन रिपोर्ट चेक करने के लिए कहा था। असिस्टेंट बोला, डॉक्टर ने कहा कि उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर ग्रैंडपा बोले, लेकिन हान और जिया दोनों का ब्लड ग्रुप ओ है, तो फिर यूनिंग का ब्लड टाइप ए कैसे हो सकता है? कहीं ऐसा तो नहीं कि यूनिंग मिस जिया की बायोलॉजिकल बेटी नहीं। तुम पहले हॉस्पिटल जाओ और यूनिंग का अपने पेरेंट्स के साथ डीएनए टेस्ट करवाओ। अगले सीन में हम देखते हैं कि याओ याओ फ्लावर्स डिलीवर करने के लिए जिया हाउस में आई होती है और वहाँ की डेकोरेशन देखकर बोली, वाह ये कितनी अच्छी है। फिर वो वहाँ लिखी हुई एक लाइन पढ़ती है, हैप्पी बर्थडे यिनिंग। ये सुनकर यिनिंग उसके पास आकर बोली, तुमने अभी क्या कहा मुझसे? फिर याओ याओ को याद आता है कि वो उससे पहले भी मिल चुकी है, तो वो उससे कहती है, तुम? यिनिंग बोली, क्या हम एक दूसरे को जानते हैं? याओ याओ कहती है, हाँ हम थोड़ी देर पहले रोड पर मिले थे। तभी यिनिंग बोली, मेरे पास मत आओ, मैंने तुम्हारे जैसे बहुत लोग देखे हैं, ये बताओ तुम अंदर कैसे आई? याओ याओ कहती है, मैं यहाँ फ्लावर्स डिलीवर करने आई हूँ, ये किसी येतिंग नाम के लड़के ने ऑर्डर किए हैं। तभी वहाँ पर येतिंग आता है जो यूनिंग का फियांसे है। जब वो अपने सामने याओ याओ को देखता है तो शॉक्ड रह जाता है और फिर फ्लैशबैक में उसे एक सीन याद आता है जिसमें वो याओ याओ के साथ रिलेशनशिप में था और फिर किसी वजह से उनका ब्रेकअप हो गया। अब हम देखते हैं कि याओ याओ जल्दी से उन फ्लावर्स को यूनिंग को पकड़ा देती है और फिर वहाँ से जाने लगती है। जाते हुए वो ग्रैंडपा से टकरा जाती है। ग्रैंडपा उससे बोले, तुम यहाँ क्या कर रही हो? याओ याओ कहती है, मैं यहाँ फ्लावर्स डिलीवर करने आई थी और एक्सीडेंटली आपसे टकरा गई, आई एम सॉरी। ये सुनकर यूनिंग बोली, ग्रैंडपा क्या आप इसे जानते हैं? ग्रैंडपा बोले, हाँ हम दोनों अभी अभी रोड पर मिले थे, आज मैं इसकी वजह से ही टाइम पर पहुंच पाया। फिर वो याओ याओ से कहते हैं, ये मेरी ग्रैंड डॉटर है यूनिंग और आज इसी का बर्थडे है, तुम यहाँ रुककर हमारे साथ फन कर सकती हो। येतिंग भी उससे कहता है, ग्रैंडपा इतना कह रहे हैं तो तुम रुक जाओ। फिर याओ याओ वहाँ रुकने के लिए मान जाती है। फिर येतिंग याओ याओ से हैप्पी बर्थडे कहता है, लेकिन बाकी सबको लगता है कि उसने यूनिंग को विश किया है। इसके बाद ग्रैंडपा याओ याओ से बोले, ये येनिंग का फियांसे है, क्या तुम्हें ये दोनों गुड मैच लगते हैं? ये सुनकर याओ याओ को फ्लैशबैक में एक सीन याद आता है जिसमें येतिंग की मॉम उसे अपना कार्ड देते हुए कहती है, इसमें वन मिलियन डॉलर्स हैं, इन्हें लो और मेरे बेटे को छोड़ दो, वरना मैं तुम्हारी मॉम को तुम दोनों के बारे में बता दूंगी। ये सुनकर याओ याओ बोली, नहीं प्लीज मेरी मॉम को कुछ मत बताना, उनकी हेल्थ ठीक नहीं है। तो येतिंग की मॉम मिस मिंग कहती है, ये तुम पर डिपेंड करता है। ये सब याद करने के बाद याओ याओ उनसे बोली, हाँ ये दोनों बिल्कुल परफेक्ट मैच लगते हैं। इसके बाद वो सब वहाँ से हॉल में जाने लगते हैं। तभी याओ याओ के पास उसके अंकल का कॉल आ जाता है जो उसे हैप्पी बर्थडे विश करते हैं। याओ याओ बोली, किसका बर्थडे है? अंकल कहते हैं, तुम भूल गई कि तुम आज ट्वेंटी इयर्स की हो चुकी हो। तभी जियांग उसके हाथ से फोन ले लेती है और याओ याओ से बोली, तुम मरना चाहती हो क्या? अभी तक घर क्यों नहीं आई? याओ याओ कहती है, वो मैं फ्लावर्स डिलीवर करने गई थी, लेकिन एक कस्टमर ने मुझे अपने घर रोक लिया। तो उसकी मॉम बोली, उन्हें जरूर तुम्हारी आइडेंटिटी पता नहीं होगी, वरना तुम्हारी जैसी पुअर लड़की को कौन अपने घर में रोकेगा। तुम मुझसे झूठ बोल रही हो ना? याओ याओ कहती है, नहीं मैं झूठ नहीं बोल रही, मैं तो यहाँ जिया फैमिली की डॉटर को फ्लावर्स देने आई थी। जियांग बोली, जिया फैमिली की डॉटर, उसका नाम क्या है? याओ याओ बताती है कि यूनिंग। तो उसकी मॉम बोली, जी अभी उसका एड्रेस सेंड करो। तभी यू अंकल उसके हाथ से फोन ले लेते हैं और याओ याओ से कहते हैं, तुम्हें अपनी मॉम की नॉनसेंस सुनने की कोई जरूरत नहीं, मैं और तुम्हारी मॉम तुम्हें पिकअप करने के लिए आ जाएंगे। ये कहकर वो कॉल कट कर देते हैं। तभी याओ याओ के पास येतिंग आता है तो वो उससे कहती है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? येतिंग उसे हैप्पी बर्थडे विश करता है। ये सुनकर याओ याओ बोली, तुम्हें अभी भी मेरा बर्थडे याद है? ये कहकर वो वहाँ से जाने लगती है, लेकिन येतिंग उसका हाथ पकड़ लेता है और उससे बोला, मुझे जानना है कि तुमने मुझसे ब्रेकअप क्यों किया था। तभी यूनिंग उन दोनों को देख लेती है। वहीं याओ याओ उससे कहने लगी, तुमने अपनी लाइन क्रॉस कर दी है। येतिंग बोला, अगर तुम मुझे सही से सब कुछ एक्सप्लेन कर दोगी तो मैं ऐसे प्रिटेंड करूंगा जैसे हमारे बीच कुछ नहीं हुआ। इस पर याओ याओ कहने लगी, क्योंकि मैं तुम्हें ज्यादा लाइक नहीं करती थी और मैं तुमसे बोर हो गई थी, इसके अलावा और क्या रीजन हो सकता है, और अब तुम यूनिंग के फियांसे हो तो तुम्हें उसके बारे में सोचना चाहिए। ये सब सुनकर यूनिंग अपने मन में कहती है, याओ याओ लगता है तुम कुछ ज्यादा ही अच्छी हो, पहले तुमने ग्रैंडपा को अपने साइड किया और अब मेरे फियांसे को भी। अगर तुमने मुझसे मेरी चीज छीनने की कोशिश की तो तुम्हें उसकी कीमत चुकानी होगी। अगले सीन में सब लोग यूनिंग का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे होते हैं और फिर वो एक विश मांगती है कि मैं पूरी लाइफ ऐसे ही प्रिंसेस बनकर रहूं। इसके बाद ग्रैंडपा उससे बोले, तुमने क्या विश मांगी? तो यूनिंग कहती है, ग्रैंडपा मुझे आपने सब कुछ तो दे रखा है, अब मुझे बस एक अच्छा हस्बैंड चाहिए। ऐसा वो येतिंग की तरफ देखते हुए कहती है। फिर यूनिंग के डैड येतिंग से बोले, येतिंग जब तुम्हारे पेरेंट्स फ्री हो तो बता देना, हम साथ में मिलकर वेडिंग डेट डिसाइड कर लेंगे। येतिंग बोला, अंकल एक्चुअली मैं। तभी यूनिंग उसे बीच में ही रोक देती है और उससे कहती है, येतिंग तुम भी मेरे साथ ये डायमंड नेकलेस खोलो। ये सुनकर सब लोग वहाँ कहने लगते हैं कि ये नेकलेस इसके लिए इसकी मॉम ने खरीदा है जिसकी कीमत सौ मिलियन डॉलर है। आफ्टर ऑल जिया फैमिली की लिटिल प्रिंसेस को सब लोग इतना प्यार जो करते हैं। फिर वो इस गिफ्ट को खोलते हैं और वो देखते हैं कि उसमें से वो डायमंड नेकलेस गायब था, जिसे देखकर यूनिंग कहने लगी, इसमें से नेकलेस कहाँ चला गया? तो एक लेडी कहती है, ये जरूर किसी ने चुराया होगा, लेकिन यहाँ तो सारे रिच लोग हैं तो उनमें से कोई नहीं चुरा सकता। फिर यूनिंग बोली, मैं समझ चुकी हूँ कि किसने चुराया है। ये कहकर वो याओ की तरफ देखती है। तभी याओ कहने लगी, माना कि मैं पुअर हूँ लेकिन मैंने तुम्हारा नेकलेस नहीं चुराया। फिर वहाँ खड़े कुछ लोग कहने लगे, इतनी रिच फैमिली की पार्टी में एक डिलीवरी गर्ल क्या कर रही है, इसके पास जरूर पैसों की कमी होगी, तभी इसने नेकलेस चुरा लिया। फिर येतिंग बोला, यूनिंग प्लीज ये सब भूल जाओ, हम तुम्हारे लिए दूसरा नेकलेस खरीद लेंगे। फिर ग्रैंडपा उन सबसे बोले, ये लड़की हमारी गेस्ट है और मुझे उसके कैरेक्टर पर पूरा यकीन है। तभी यूनिंग बोली, आप दोनों को क्या लगता है कि मैं झूठ बोल रही हूँ? तभी वहाँ पर यूनिंग की मॉम मिस जिया आ जाती है। तो यूनिंग उसे बताती है कि इस लड़की ने मेरा नेकलेस चोरी कर लिया। मिस जिया उसे देखकर अपने मन में बोली, ये लड़की बिल्कुल मेरी तरह क्यों दिखती है? और फिर याओ याओ भी अपने मन में कहती है, इस आंटी का फेस मेरे जैसा है। वहीं ग्रैंडपा यूनिंग से बोले, यूनिंग तुम नॉनसेंस बातें मत करो, तुम बिना एविडेंस के कैसे उस पर इल्जाम लगा सकती हो? यूनिंग बोली, आप इस लड़की को प्रोटेक्ट क्यों कर रहे हैं? अगर ऐसा है तो आप उसे ही अपनी ग्रैंड डॉटर बना लो। इसके बाद मिस जिया याओ के पास जाती है और उससे बोली, क्या तुम्हारी मदर ने तुम्हें सिखाया नहीं चोरी करना गलत बात है, चलो अब नेकलेस वापस करो। याओ याओ बोली, मैंने उसे नहीं चुराया। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि जियांग और यू अंकल जिया फैमिली के बाहर आ जाते हैं और जियांग अपने मन में कहती है, बीस साल बाद आज मैं पहली बार अपनी बेटी को देखूंगी। ये कहकर वो अंदर जाने लगती है। तभी यू उसे रोकते हुए बोला, इतनी रिच फैमिली में हम ऐसे अंदर नहीं जा सकते, हम यहीं खड़े होकर याओ याओ का वेट करते हैं। तो जियांग बोली, किसने कहा कि मैं यहाँ याओ याओ के लिए आई हूँ? ये कहकर वो अंदर चली जाती है। वहीं दूसरी ओर याओ याओ मिस जिया से कहती है, आप अपनी बेटी की बात मानकर मुझ पर इल्जाम कैसे लगा सकती हैं? मिस जिया बोली, अगर मैं अपनी बेटी की बात ना मानूं तो क्या तुम्हारी बात मानूं? तभी येतिंग मिस जिया से बोला, यहाँ इतनी हार्ड सिक्योरिटी है तो ऐसे में यहाँ कोई भी चोरी करना बहुत मुश्किल है। लेकिन यूनिंग जबरदस्ती याओ याओ के पास जाकर उससे पास से नेकलेस ढूंढने लगती है। तभी याओ याओ उसे पुश कर देती है। तो सब लोग बात करने लगते हैं कि इस पुअर लड़की की हिम्मत कैसे हुई जिया फैमिली की बेटी को हर्ट करने की। तो याओ याओ कहती है, मैंने नहीं, उसने खुद अपने आप को पुश किया। तभी मिस जिया उसे एक स्लैप मार देती है और उससे गुस्से में कहती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी को बुली करने की, अब जल्दी से पुलिस को बुलाओ। फिर मिस्टर हान उससे बोले, पता नहीं कौन से पेरेंट्स ने ऐसी लड़की को पैदा किया है। तो याओ याओ कहती है, मैंने कोई चोरी नहीं की। तभी वहाँ ग्रैंडपा का असिस्टेंट आता है और उनसे कहता है, ये वो रिपोर्ट्स हैं जो आपने मुझसे लाने को कहा था। यूनिंग बोली, ग्रैंडपा इसमें कौन सी रिपोर्ट्स हैं? ग्रैंडपा कुछ बोल पाते उससे पहले मिस जिया बोली, ये सब बात बाद में करते हैं, पहले हम इस लड़की से डील करते हैं। तो याओ कहती है, I swear मैंने आपके यहाँ से कुछ नहीं चुराया। तो मिस्टर हान बोले, पुअर लोग सिर्फ झूठी कस्में खाना जानते हैं। तो याओ कहने लगी, भले ही मैं तुम्हारी तरह रिच नहीं हूँ, लेकिन मैं चोरी कभी नहीं करती। यूनिंग बोली, अगर तुमने चोरी नहीं की तो तुम इतना गुस्सा क्यों कर रही हो? याओ याओ कहती है, क्योंकि आप लोग मुझ पर झूठा इल्जाम लगा रहे हैं, एक बार फिर से कह रही हूँ कि मैंने कोई चोरी नहीं की। तभी मिस जिया उसे एक और स्लैप मारती है और उससे कहती है, पता नहीं इतनी शेमलेस डॉटर किसकी होगी। तभी ग्रैंडपा अपने मन में बोले, जब मिस जिया यंग थी तब वो बिल्कुल ऐसी ही दिखती थी। वहीं मिस जिया उससे बोली, ये स्लैप मैंने तुम्हें अपनी बेटी के लिए मारा है, क्योंकि कोई भी मेरे सामने मेरी बेटी को बुली नहीं कर सकता। वहीं उसके अंकल और मॉम अंदर आ रहे होते हैं, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड्स उनसे इन्विटेशन दिखाने के लिए कहते हैं। तो जियांग कहती है, मैं यहाँ अपनी बेटी से मिलने आई हूँ। फिर वो दोनों सिक्योरिटी गार्ड से फाइट करके अंदर चले जाते हैं। वहीं दूसरी ओर येतिंग मिस जिया से कहता है, आंटी ये लड़की जब से यहाँ आई है तब से ये फोन पर बात कर रही थी, इसको चोरी करने का तो टाइम भी नहीं मिला। मिस जिया बोली, तुम्हें कैसे पता? येतिंग कहता है, क्योंकि उस वक्त मैं भी वहीं था। ये सुनकर मिस्टर हान बोले, तुम्हारा मतलब क्या है, क्या तुम्हारा इस डिलीवरी गर्ल के साथ कोई रिलेशन है? येतिंग कुछ बोलता उससे पहले जियांग कहती है, हम दोनों एक दूसरे को नहीं जानते। फिर वहाँ सब लोग कहने लगे, मुझे तो कुछ गड़बड़ लगती है, इन दोनों के बीच कुछ तो है, ये डिलीवरी गर्ल इतनी सिंपल नहीं लगती। तभी याओ याओ कहती है, मैं कई बार मिस्टर येतिंग के घर फूड डिलीवरी करने गई हूँ, तो हम बस तभी मिले थे। फिर यूनिंग उससे कहती है, याओ याओ मेरा नेकलेस वापस लौटा दो। याओ याओ कहती है, मेरे पास तुम्हारी कोई चीज नहीं है। यूनिंग बोली, तुमने ना सिर्फ मेरा नेकलेस चुराया बल्कि सबके सामने मेरी इंसल्ट भी की है, मैं खुद तुम्हारे पास से नेकलेस ढूंढती हूँ। ये कहकर वो उसके पास से नेकलेस ढूंढने जाती है। तभी ग्रैंडपा उसे रोकने लगते हैं और उनके हाथ से वो रिपोर्ट्स गिर जाती है। यूनिंग उन्हें उठाकर ग्रैंडपा को देते हुए बोली, ग्रैंडपा ये कौन सी रिपोर्ट्स हैं? तो ग्रैंडपा कहते हैं, हम इस बारे में बाद में बात करते हैं। फिर वो असिस्टेंट से उन रिपोर्ट्स को अंदर रखने के लिए कहते हैं। इसके बाद यूनिंग याओ से कहने लगी, अगर तुमने कोई चोरी नहीं की है तो फिर तुम मुझे अपने आप को सर्च क्यों नहीं करने दे रही? इस पर याओ बोली, क्योंकि मेरी भी सेल्फ रिस्पेक्ट है, तुम मुझे किसी चोर की तरह ट्रीट नहीं कर सकती। तभी मिस्टर हान कहते हैं, एक तो तुम इतनी रिच फैमिली में घुस गई और अब जुबान चला रही हो, पुअर लोगों की कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं होती। तभी ग्रैंडपा उसे डांट कर चुप करा देते हैं। ये देखकर यूनिंग अपनी मॉम से बोली, मॉम देखो ना कब से ग्रैंडपा एक आउटसाइडर को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। फिर उसकी मॉम ग्रैंडपा से कहती है, डैड मैं जानती हूँ कि आप बहुत सॉफ्ट हार्टेड हैं, लेकिन वो लड़की हमारी यूनिंग को हर्ट कर रही है। तो ग्रैंडपा बोले, जिस तरह यूनिंग तुम्हारी बेटी है उसी तरह ये लड़की भी किसी की बेटी होगी। फिर यूनिंग कहने लगी, इसका फेस देखकर तो ऐसा लगता है कि इसके फादर ने इसकी और इसकी मॉम की बिल्कुल केयर नहीं की, तो इसके पास मेरी जितनी अच्छी फैमिली कैसे हो सकती है। फिर मिस जिया उससे बोली, मुझे नहीं पता तुम्हारा फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, लेकिन तुम्हारी मदर भी जरूर तुम्हारी जैसी होगी। याओ याओ बोली, आप मेरी मदर के बारे में कुछ नहीं कह सकती। तो यूनिंग कहती है, तुम्हारी मदर भी तुम्हारी तरह मतलबी होगी। ये सुनकर याओ याओ उसे स्लैप मारने वाली होती है, लेकिन तभी वहाँ पर उसकी मॉम आ जाती है और वो पहली बार अपनी डॉटर को देखती है। तभी यूनिंग उनसे बोली, मुझे लगता है कि तुम भी अपनी बेटी की तरह चोरी करने आई हो। याओ उससे बोली, मेरी मॉम से माफी मांगो। यूनिंग कहती है, मैं इनसे माफी मांगू? याओ बोली, तुम्हें जो कहना है मुझसे कहो, पर तुम्हें मेरी मॉम से माफी मांगनी होगी। तभी जियांग उसे एक स्लैप मार देती है और उससे कहती है, माफी तो तुम्हें मांगनी चाहिए, अब तुम इतना गिर गई कि दूसरों की चीजें चुराने लगी, तुम इतनी शेमलेस कैसे हो सकती हो। ये देखकर वहाँ लोग बातें करने लगते हैं कि मॉम को तो अपनी बेटी की हेल्प करनी चाहिए थी, लेकिन ये तो अपनी ही बेटी को सपोर्ट नहीं कर रही। देखो ये गरीब लोग अपने बच्चों को कैसे एजुकेट करते हैं। इसके बाद यूनिंग जियांग से कहती है, मैं जानती हूँ कि तुम भी यहाँ अपनी बेटी की तरह एक्टिंग करने आई हो, लेकिन तुम अंदर आई कैसे? जियांग बोली, एक बार मुझे तुम्हें देखने तो दो। यूनिंग कहती है, मुझे क्यों देखना चाहती हो, क्या मैं तुम्हारी डॉटर हूँ? ये सुनकर हान के हाथ से वाइन का ग्लास गिर जाता है तो जियांग उसकी तरफ गुस्से से देखने लगती है। फिर मिस जिया बोली, क्या तुम मेरे हस्बैंड को जानती हो? जियांग कहती है, हाँ इसे मैं कैसे भूल सकती हूँ, इसने मेरी लाइफ बर्बाद कर दी, और तुम मिस जिया हो ना इसकी वाइफ जो एक रिच फैमिली से बिलोंग करती है, तो मैं खुद को तुमसे कैसे कंपेयर कर सकती हूँ? मिस जिया गुस्से में बोली, तुम ये क्या नॉनसेंस बातें किए जा रही हो? फिर वो याया को उनके सामने फेंक कर कहती है, एक बार इसे अच्छे से देखो, ये हान की बेटी है। ये सुनकर मिस जिया हान से बोली, मुझे सब कुछ एक्सप्लेन करो। तभी हान वहाँ जाकर जियांग को स्लैप मार देता है और उससे बोला, मुझे नहीं पता तुम मुझे कैसे जानती हो, लेकिन ये सब तुम अपनी बेटी को बचाने के लिए कर रही हो। फिर जियांग उससे गुस्से में कहती है, तुम झूठ बोल रहे हो। तभी यूनिंग उसे धक्का मारकर नीचे गिरा देती है और उससे बोली, तुम मेरे डैड पर झूठा इल्जाम क्यों लगा रही हो? मेरे डैड ने अभी जो कहा वो बिल्कुल सच था, उनका तुम्हारे साथ कोई लेना देना नहीं। तभी जियांग कहने लगी, एक बार मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारी मदर हूँ। यूनिंग कहती है, तुम बस इस थीफ की मदर हो, लगता है इन पुअर लोगों ने चोरी करने का कोई नया तरीका निकाला है। तो यावा उससे बोली, अच्छा होगा कि तुम मेरी मॉम से इस तरह बात ना करो। तभी उसकी मॉम उससे कहती है, तुमने इसकी जो भी चीज चुराई है वो वापस कर दो। याओ बोली, मैंने कुछ नहीं चुराया, आप मुझ पर यकीन क्यों नहीं करती, आप मेरी मॉम है। जियांग बोली, तो क्या वो रिच लड़की झूठ बोल रही है, तुम अपने आप को समझती क्या हो? फिर यूनिंग कहने लगी, याओ याओ देखो तुम्हारी मॉम भी तुम पर ट्रस्ट नहीं कर रही, लगता है तुम्हारा डेली का चोरी करने का काम है। फिर कुछ लोग कहने लगे, पेरेंट्स अपने बच्चों को अच्छे से जानते हैं, ये डिलीवरी गर्ल जरूर पहले से चोरी करती होगी। फिर जियांग उससे फिर से नेकलेस मांगती है, लेकिन याओ मना कर देती है। फिर वो उसे एक स्लैप मार देती है। तो येतिंग उनसे बोला, आंटी आप ये क्या कर रही हैं? फिर यूनिंग उनसे कहने लगी, अगर तुम खुद से एडमिट नहीं कर रही तो हमें तुम्हें सर्च करना होगा, अगर तुम्हारी मॉम खुद तुम्हें सर्च करे तो वो तो इलीगल नहीं है ना।
येतिंग उसे रोकते हुए कहता है, यूनिंग तुम ये क्या कर रही हो, इससे उसकी कितनी इंसल्ट होगी। फिर याओ याओ की मॉम उससे कहती है, चलो अपने कपड़े उतारो, आज तुम्हें सबक सिखाना पड़ेगा। ये सुनकर मिस जिया उससे बोली, भले ही उसने चोरी की हो लेकिन तुम्हें अपनी बेटी के साथ ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए। जियांग कहती है, तुम मुझे मत सिखाओ कि एक मदर को कैसे बिहेव करना चाहिए। फिर वो अपने मन में कहती है, आज मैं तुम्हारी बेटी को तुम्हारी आंखों के सामने बहुत हर्ट करूंगी। फिर वो याओ याओ से कपड़े उतारने के लिए कहती है, लेकिन याओ याओ मना करने लगती है। फिर जियांग उसे कपड़े उतारने के लिए इंसिस्ट करती है। इसके बाद वो रोते हुए अपने क्लोथ्स रिमूव करने लगती है। तो उसकी मॉम गुस्से में बोली, तुम इतना टाइम क्यों ले रही हो, चलो मैं ही तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ। ये कहकर वो जबरदस्ती उसके क्लोथ्स रिमूव करने लगती है, लेकिन तभी वहाँ पर यू अंकल आ जाते हैं जो आकर उसे बचा लेते हैं और उससे बोले, अब तुम्हारे अंकल यहाँ आ गए हैं, मैं भी देखता हूँ कौन तुम्हें बुली करता है। फिर यूनिंग कहने लगी, लगता है चोर की पूरी फैमिली यहाँ आ गई, लेकिन तुम्हारे डैड क्यों नहीं आए, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम्हारे कोई फादर ही नहीं है। इस पर जियांग कहती है, हाँ उसके कोई फादर नहीं है, क्योंकि इसके फादर को एक बिच ने सेड्यूस कर लिया था। ऐसा वो हान की तरफ देखते हुए कहती है। तभी मिस्टर हान अपनी बेटी से बोले, तुम्हें दूसरों के फैमिली मैटर्स में पड़ने की कोई जरूरत नहीं है। तो यूनिंग बोली, डैड मैं तो बस देखना चाहती थी वो कौन सा मैन होगा जिसने अपनी वाइफ और बेटी को इस हालत में छोड़ दिया, मुझे तो इस वर्ल्ड के बेस्ट फादर मिले हैं। फिर यू अंकल यूनिंग से बोले, चलो बताओ तुम याओ याओ को बुली क्यों कर रही थी। तो यूनिंग कहती है, वो तो तुम अपनी नीस से ही पूछ लो। तभी जियांग उससे कहती है, इसने इन लोगों का नेकलेस चुराया है। तो यू कहने लगा, सिस्टर याओ याओ तुम्हारी आंखों के सामने बड़ी हुई है, तुम्हें पता है कि वो दूसरों की चीजें कभी नहीं चुरा सकती, तुम हमेशा इसके साथ स्ट्रिक्ट रही हो। फिर वो याओ याओ को अपने साथ लेकर जाने लगते हैं। तभी यूनिंग सिक्योरिटी से कहकर उन दोनों को पकड़वा लेती है। तभी उसके ग्रैंडपा बोले, यूनिंग तुम इस मैटर को इतना बड़ा क्यों बना रही हो। तो यूनिंग कहती है, ठीक है आज मेरा बर्थडे है तो मैं इन पर थोड़ा रहम कर देती हूँ, याओ याओ को मेरे सामने घुटनों पर बैठकर माफी मांगनी होगी। ग्रैंडपा बोले, यूनिंग प्लीज उन्हें जाने दो, मैं तुम्हें नया नेकलेस खरीद कर दे दूंगा। तो यूनिंग बोली, ग्रैंडपा इसमें आपकी गलती है, इन लोगों ने यहाँ आकर मेरी बर्थडे पार्टी खराब कर दी, अब जब तक मैं अच्छे से एंजॉय नहीं कर लेती तब तक इनको यहाँ से नहीं जाने दूंगी। फिर वो याओ याओ से घुटनों पर बैठने के लिए कहती है। याओ याओ अपने घुटनों पर बैठ रही होती है, लेकिन तभी उसके अंकल उसे रोक देते हैं। तो याओ याओ कहती है, अंकल मैं अपनी मॉम की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये सुनकर जियांग अपने मन में कहती है, इसके साथ इतना सब करने के बाद भी ये मुझे इतने अच्छे से ट्रीट क्यों करती है। ये कहकर वो यूनिंग के सामने अपने घुटनों पर बैठ जाती है। फिर उसके अंकल उसे उठाते हैं और उससे कहते हैं, चलो घर चलकर हम भी तुम्हारा बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे। तभी ग्रैंडपा बोले, एक मिनट, क्या कहा तुमने, आज इसका बर्थडे है और ये कितने साल की है? तो यू अंकल कहते हैं, उससे आपको क्या मतलब। तभी याओ याओ ने बताती है कि मैं बीस साल की हूँ। इसके बाद वो तीनों वहाँ से चले जाते हैं। फिर मिस जिया अपने मन में बोली, क्या ये सिर्फ एक कोइंसिडेंस है कि इसकी बेटी की और यूनिंग की बर्थ डेट बिल्कुल सेम है। अगले सीन में हम देखते हैं कि यूनिंग ग्रैंडपा के स्टडी रूम में जाती है और वो वहाँ पर उन रिपोर्ट्स को ढूंढ रही होती है। फिर अपने मन में बोली, आखिर उन रिपोर्ट्स में ऐसा क्या था जो ग्रैंडपा सबसे छुपा रहे थे। तभी वहाँ उसे वो रिपोर्ट्स मिल जाती हैं और उसे पता चलता है कि वो मिस जिया की बायोलॉजिकल डॉटर नहीं है। तभी वहाँ पर उसकी मॉम मिस जिया आ जाती है और उससे कहती है, लो जल्दी से दूध पी लो वरना ठंडा हो जाएगा। वैसे अपने हाथ में तुम ये क्या छुपा रही हो? यूनिंग कहती है, कुछ नहीं, बस ये ग्रैंडपा के डॉक्यूमेंट्स हैं। तो उसकी मॉम कहती है, ग्रैंडपा के सामान को इधर उधर मत करो वरना वो तुम्हें डांटेंगे। तो यूनिंग कहती है, वो पहले ही मुझे बहुत डांट चुके हैं उस याओ याओ की वजह से। तभी उसकी मॉम उसे अपने पास बिठाती है और उससे कहने लगी, अब तुम बीस साल की हो चुकी हो, तुम्हें थोड़ा समझदार बनना चाहिए। यूनिंग बोली, मॉम अब आप भी मुझे उस डिलीवरी गर्ल की वजह से डांट रही हैं, वो एक थीफ है, उसने मेरा नेकलेस चुराया है और उसने यहाँ आकर मेरी पार्टी भी बर्बाद कर दी। तभी उसकी मॉम बोली, मैं तुम्हें कन्फेस करने का लास्ट चांस दे रही हूँ, तुम अच्छे से जानती हो कि उसने चोरी की थी या नहीं। यूनिंग बोली, मॉम आपका मतलब क्या है? तभी मिस जिया उसका पर्स दिखाती है जिसमें से वो उस नेकलेस को निकाल कर बोली, मैंने तुम्हारे लिए यही नेकलेस खरीदा था ना, मुझे पता नहीं तुम्हें उस लड़की से क्या प्रॉब्लम है जो तुमने उस पर झूठा चोरी का इल्जाम लगा दिया। यूनिंग कहती है, मॉम आप अगर ये बात पहले से ही जानती थी तो आपने मुझे एक्सपोज क्यों नहीं किया? तो मिस जिया कहती है, तुम मेरी डॉटर हो, मैं तुम्हें सबके सामने एम्बेरस कैसे कर सकती हूँ, तुम चाहे जो भी करो लेकिन मैं हमेशा तुम्हारी साइड रहूंगी। फिर यूनिंग उन्हें हक करके बोली, मॉम आप कितनी अच्छी हैं। फिर वो अपने मन में बोली, भले ही मैं आपकी बायोलॉजिकल डॉटर नहीं हूँ लेकिन मैं कोई ना कोई रास्ता निकाल लूंगी जिससे हमेशा आपकी डॉटर बनकर रह सकूं। वहीं दूसरी ओर जियांग याओ को स्लैप मारती है और उससे कहती है, बेशरम लड़की, तुम इतनी शेमलेस कैसे हो सकती हो? याओ बोली, मॉम मैं सच कह रही हूँ, मैंने उनका कोई सामान चोरी नहीं किया। जियांग कहती है, तुम सिर्फ एक डिलीवरी गर्ल हो, फिर तुम जिया हाउस में गई ही क्यों थी? याओ याओ रोते हुए बोली, क्योंकि मुझे ग्रैंडपा ने इन्वाइट किया था। जियांग कहती है, तुम्हें ग्रैंडपा ने इन्वाइट किया था, वो तुम्हारे ग्रैंडपा नहीं है। तभी यू अंकल उसके लिए वहाँ केक लेकर आते हैं तो याओ याओ जल्दी से अपने आंसू पोंछ लेती है। फिर यू अंकल उससे बोले, क्या तुम्हारी मॉम ने फिर से तुम्हें डांटा? याओ याओ कहती है, नहीं। यू अंकल बोले, तुम फिर से अपनी मॉम को प्रोटेक्ट कर रही हो, चलो अब जल्दी से कैंडल्स बुझाकर बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं। इसके बाद याओ याओ कैंडल्स पर फूंक मारती है, लेकिन तभी जियांग उस केक को नीचे गिरा देती है और गुस्से में कहने लगी, कौन सा बर्थडे, जब से ये पैदा हुई है तब से मुझे तकलीफ ही देती आई है। याओ याओ बोली, मॉम क्या मेरा बर्थ मिस्टेक थी? तो जियांग अपने मन में कहती है, अगर तुम ना होती तो हान मुझे कभी नहीं छोड़ता, तुम्हारी वजह से मैं अपनी बेटी से बीस साल दूर रही हूँ। तभी यू उससे बोला, सिस्टर मैं जानती हूँ कि आप बहुत गुस्सा है क्योंकि तुम एक सिंगल मॉम हो और सिंगल पेरेंट के लिए अपने बच्चों की देखभाल करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन कम से कम आज तो इसे मत डांटो। जियांग बोली, तुम जानते ही क्या हो? तो यू कहता है, मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि तुम अपनी बेटी की तुलना जिया फैमिली की डॉटर से कर रही हो, कम से कम याओ याओ का यकीन करो, तुम अच्छे से जानती हो कि याओ याओ कभी चोरी नहीं कर सकती, लेकिन तुमने जिया फैमिली की डॉटर की हेल्प की और वह सबके सामने याओ याओ की इंसल्ट की, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा तुम इसके साथ ऐसा बिहेव क्यों करती हो। तभी उसे फ्लैशबैक में एक सीन याद आता है जिसमें हान उसे स्लैप मारकर कहता है, मेरी वाइफ जिया फैमिली की डॉटर है और तुम एक पुअर फैमिली से बिलोंग करती हो। ये याद करने के बाद जियांग कहने लगी, क्योंकि ये लड़की एक पुअर फैमिली से है और जिया फैमिली की डॉटर बहुत अमीर है, पुअर लोगों के साथ हमेशा ऐसा ही होता है। तभी याओ याओ बोली, मॉम मेरे टीचर ने सिखाया है हमें कभी खुद को दूसरों से नीचा नहीं समझना चाहिए। जियांग बोली, तो अब तुम मुझे सिखाओगी? याओ याओ कहती है, तो बस अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करना चाहती हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आपने मुझे कभी अपनी फैमिली मेंबर माना ही नहीं। जियांग बोली, तुम्हारा मतलब क्या है? याओ याओ कहती है, कभी कभी मुझे डाउट होता है कि मैं आपकी बायोलॉजिकल डॉटर हूँ या नहीं। जियांग कहती है, तुम कैसी बातें कर रही हो? तभी यू उससे बोला, सिस्टर तुम बहुत थक गई होगी, चलो जाकर रेस्ट कर लो। ये कहकर वो उसे वहाँ से ले जाते हैं। इसके बाद याओ याओ वहीं बैठकर अपने गिरे हुए केक को देखती है और अपने आप को हैप्पी बर्थडे विश करती है। तभी वहाँ उसके अंकल आकर उसे केक लगा देते हैं। तो याओ याओ उनसे कहती है, अंकल क्या मैं एक फेलियर हूँ? मेरी माँ मुझसे इतना हेट क्यों करती है? तो उसके अंकल बोले, तुम फेलियर नहीं हो, तुम तो एक बेस्ट डिजाइनर हो। ये सुनकर याओ याओ बोली, अंकल आपने मेरे डिजाइन को देखा ना? अंकल कहते हैं, मैंने सिर्फ देखा ही नहीं बल्कि एक रिज्यूम भी सबमिट करवा दिया। याओ याओ बोली, जब मॉम को ये पता चलेगा तो वो बहुत गुस्सा होंगी। अंकल बोले, तुम में इतना अच्छा टैलेंट है, तक तुम ये फूड डिलीवरी करती रहोगी, तुम अपने टैलेंट को इस तरह बर्बाद नहीं कर सकती। याओ याओ खुश होकर बोली, अच्छा आपने कहाँ अप्लाई किया है? तो अंकल कहते हैं, सबसे बड़ी ज्वेलरी कंपनी जिया ग्रुप में। अगले सीन में हम देखते हैं कि ग्रैंडपा का असिस्टेंट उनके पास डिजाइन लेकर आता है और उनसे बोला, ये किसी ने डिजाइन सबमिट करवाए, इन्हें देख लो। वो डिजाइन ग्रैंडपा को बहुत पसंद आते हैं। फिर वो असिस्टेंट से बोले, ये किसके डिजाइन है? जब मेरी बेटी जिया यंग थी तब वो भी बिल्कुल ऐसे ही डिजाइन बनाया करती थी। तभी असिस्टेंट उन्हें याओ याओ का रिज्यूम दिखाता है और उनसे कहता है, ये वही लड़की है जो उस दिन आपको मिली थी। फिर ग्रैंडपा उसे देखकर अपने मन में कहते हैं, ये दिखने में बिल्कुल मिस जिया की तरह दिखती है और इसका टैलेंट भी सेम है, क्या ये बस एक कोइंसिडेंस है? फिर ग्रैंडपा असिस्टेंट से बोले, उस दिन जो तुम रिपोर्ट्स लेकर आए थे वो दिखाओ। लेकिन तभी वहाँ यूनिंग आ जाती है और उनसे बोली, ग्रैंडपा आप क्या कर रहे हो? ग्रैंडपा बोले, यूनिंग तुम यहाँ क्यों आई हो? और फिर वो अपने मन में कहते हैं, भले ही इसका डीएनए टेस्ट नेगेटिव आया हो, लेकिन मैं इसे ये बात बताकर हर्ट नहीं करूंगा कि ये जिया फैमिली की बेटी नहीं है। इसके बाद यूनिंग असिस्टेंट को वहाँ से बाहर भेज देती है और फिर ग्रैंडपा से बोली, ये वो रिपोर्ट्स है ना, चलो हम साथ में देखते हैं, मैं भी देखना चाहती हूँ कि इन रिपोर्ट्स में ऐसा क्या है। फिर ग्रैंडपा उन रिपोर्ट्स को देखते हैं और वो डीएनए रिपोर्ट्स पॉजिटिव थी। फिर वो अपने आप से बोले, लगता है मुझसे मिस्टेक हुई होगी। फिर यूनिंग उनसे कहती है, क्या आपको सच था कि मैं अपनी मॉम की बेटी नहीं हूँ? तो ग्रैंडपा कहने लगे, नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, वो लास्ट टाइम तुम्हारा ब्लड टाइप गलत आया था, तो मैं जानना चाहता था कि ऐसा क्यों हुआ। इस पर यूनिंग कहती है, आपको लगा कि मैं किसी आउटसाइडर की बेटी हूँ, इसलिए आपने मेरा डीएनए टेस्ट करवाया, मुझे मेरे बर्थडे पर आपने ये गिफ्ट दिया। तो ग्रैंडपा कहने लगे, मैं तुमसे माफी मांगता हूँ, हाँ मैंने गलती की है, तुम जिया फैमिली की ही बेटी हो। फिर यूनिंग कहती है, ठीक है मैं आपको माफ कर देती हूँ, आफ्टर ऑल आप मेरे बायोलॉजिकल ग्रैंडफादर हैं। ये कहकर वो उन्हें हक कर लेती है। और अब हमें फ्लैशबैक में एक सीन दिखाया जाता है जहाँ यूनिंग असली डीएनए रिपोर्ट्स को जला देती है और फिर कॉल पर किसी से फेक डीएनए रिपोर्ट्स बनाने के लिए कहती है। अगले सीन में हम याओ याओ को देखते हैं जो फूड डिलीवर करने जा रही होती है। तभी जियांग उससे कहती है, तुम अपना हेलमेट भूल गई। ये कहकर वो उसे हेलमेट पकड़ा देती है। तो याओ याओ उन्हें बहुत खुश होकर थैंक्स कहती है। इस पर जियांग बोली, मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी वजह से ट्रैफिक पुलिस हमें परेशान करे। तो याओ याओ कहती है, ठीक है मॉम, मैं आगे से ध्यान रखूंगी। तभी उनके घर का डोर नॉक होता है। याओ याओ डोर खोलती है तो देखती है कि वहाँ पर यूनिंग आई हुई थी। उसे देखकर मिस जियांग खुश होकर बोली, यूनिंग तुम यहाँ? फिर याओ याओ उससे बोली, तुम यहाँ क्यों आई हो? मैं तुम्हें बता देना चाहती हूँ कि तुम्हारा नेकलेस यहाँ नहीं है। तभी यूनिंग बोली, तो तुम ऐसी जगह पर रहती हो, तुम्हारा घर तो मेरे बाथरूम से भी छोटा है। याओ याओ बोली, तुम चाहती क्या हो? फिर यूनिंग मिस जियांग को देखकर अपने मन में कहती है, इस आंटी को क्या दिक्कत है, ये हमेशा मेरी तरफ ऐसे क्यों घूरती रहती है जैसे मैं इसकी डॉटर हूँ। इसके बाद वो याओ याओ से बोली, मैं यहाँ तुम्हारी गरीबी दूर करने आई हूँ, ग्रैंडपा ने तुम्हें इंटरव्यू के लिए जिया ग्रुप में इन्वाइट किया है। याओ याओ कहती है, कौन सा इंटरव्यू? तो यूनिंग बोली, ग्रैंडपा को तुम्हारे डिजाइन्स बहुत पसंद आए और वो तुम्हारे टैलेंट की बहुत तारीफ कर रहे थे, तो हम लोग चाहते हैं कि तुम जिया ग्रुप को ज्वाइन कर लो, इसलिए आज रात को तुमको हान्यू क्लब में आना होगा। तभी जियांग गुस्से में याओ याओ से बोली, तुमने जिया ग्रुप में रिज्यूम सबमिट करवाया है? याओ याओ कहती है, हाँ। जियांग बोली, अब तुम्हारे इतने पर निकल आए, मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम्हें डिजाइन बनाने की और जिया फैमिली में जाने की कोई जरूरत नहीं है। इस पर याओ याओ कहने लगी, मैं ये सब आपके लिए ही कर रही हूँ, अगर मैं डिजाइन बनाऊंगी तो हम ज्यादा पैसे कमा सकते हैं और मैं आपको और अंकल को एक अच्छी लाइफ दे पाऊंगी। जियांग कहती है, मैंने तुमसे कहा ना नहीं तो नहीं। तभी यूनिंग उनसे बोली, इसे वहाँ जाना चाहिए। तो जियांग अपने मन में कहती है, अगर याओ याओ जिया फैमिली के ज्यादा क्लोज गई तो कभी ना कभी उन्हें पता चल ही जाएगा कि याओ याओ जिया फैमिली की डॉटर है। फिर वो यूनिंग से कहती है, इसे कोई डिजाइन नहीं आती। यूनिंग बोली, तुम एक फिश सेलर हो, तुम डिजाइन के बारे में जानती क्या हो? याओ याओ उससे गुस्से में बोली, क्या हुआ अगर वो फिश सेलर है, मैं भी तो एक फिश सेलर की ही बेटी हूँ। यूनिंग कहती है, याओ याओ मैं ये तुम्हारे लिए ही तो कर रही हूँ। याओ याओ कहती है, हाँ लेकिन प्लीज मेरी मॉम से रिस्पेक्ट से बात करो। यूनिंग बोली, I am sorry aunty, हमारे बीच जो पहले मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी उसकी वजह से आप याओ याओ का फ्यूचर बर्बाद मत करो। I hope आप मेरी बात मानेंगी। ये सुनकर जियांग अपने मन में कहती है, आज मेरी बेटी ने पहली बार मुझसे कुछ मांगा है तो मैं इसे मना कैसे कर सकती हूँ। फिर जियांग उसे इंटरव्यू देने जाने के लिए हाँ कह देती है और फिर याओ याओ उसे हक करके थैंक्स कहती है। तभी जियांग उसे दूर हटा देती है। फिर यूनिंग उससे बोली, ये लो पहले अपने क्लोथ्स चेंज कर लो, यही ड्रेस तुम्हें इंटरव्यू में पहनकर जानी होगी। याओ याओ इसके लिए मना करती है तो यूनिंग बोली, ये ग्रैंडपा की विश है, उन्होंने ही तुम्हारे लिए ड्रेस चूज की है। फिर याओ याओ उन्हें ले लेती है। अब यूनिंग को फ्लैशबैक में एक सीन याद आता है जिसमें ग्रैंडपा उसे बता रहे होते हैं कि याओ याओ बहुत टैलेंटेड है तो मैं उसे इंटरव्यू के लिए बुला रहा हूँ। इस पर यूनिंग कहती है, ग्रैंडपा आप ये सब मुझ पर छोड़ दो। ये सब याद करते हुए यूनिंग अपने मन में कहती है, क्या ही बकवास टैलेंट है, आज मैं तुम्हें तुम्हारी औकात दिखा दूंगी। फिर वो याओ याओ से बोली, आज की रात तुम्हारी पूरी लाइफ बदल सकती है। अगले सीन में यू अंकल उसे जिया ग्रुप में छोड़ने के लिए जाते हैं और उससे बोले, क्या ऐसी ड्रेस पहनकर जाना जरूरी है? तो याओ याओ कहती है, मॉम ने कहा है कि मुझे यूनिंग की बात माननी होगी। इस पर अंकल कहते हैं, लेकिन वो एक बैड पर्सन है। याओ याओ बोली, आप ज्यादा मत सोचो, वैसे मुझे पता नहीं कि जिया फैमिली में से मेरा इंटरव्यूअर कौन होगा, इसलिए मैं थोड़ी नर्वस हो रही हूँ। तो अंकल बोले, डोंट वरी, तुम डेफिनेटली ये इंटरव्यू पास कर लोगी, अगर तुम्हें कोई काम हो तो मुझे कॉल कर लेना। इसके बाद याओ याओ उस क्लब में चली जाती है। फिर अंकल देखते हैं कि याओ याओ के कुछ बाल उनके हाथ में रह गए थे। फिर उन्हें फ्लैशबैक में एक सीन याद आता है जिसमें वो जियांग को उसकी बेटी का बर्थ मार्क दिखा रहे थे, लेकिन जब वो बड़ी हुई तब उस पर कोई बर्थ मार्क नहीं था और जियांग भी उसके साथ अच्छा बिहेव नहीं करती थी। ये सब याद करते हुए अंकल अपने आप से बोले, लगता है मुझे कंफर्म करना पड़ेगा कि जियांग उसकी बायोलॉजिकल मॉम है या नहीं। ये कहकर वो वहाँ से चले गए। अगले सीन में याओ याओ उस क्लब में होती है और मिस जिया अपनी असिस्टेंट से कहती है, मैं उस लड़की से मिलने के लिए बहुत क्यूरियस हूँ जिसने मेरे जैसे डिजाइन बनाए हैं। डैड ने कहा है कि मैं उससे अच्छे से बात करूँ। तभी वो वहाँ पर याओ याओ को देखती है और उससे बोली, तुम यहाँ? तो याओ याओ उन्हें हेलो कहती है। तभी वहाँ एक आदमी आकर याओ याओ से कहने लगा, तुम यहाँ क्यों आई हो? याओ याओ बोली, आपको नहीं जानती। तो वो लड़की कहती है, तुम ऐसे क्यों प्रिटेंड कर रही हो, तुमने ये जो ड्रेस पहनी है वो मैंने ही तो तुम्हें दी है। याओ याओ कहती है, नहीं ये ड्रेस तो मुझे यूनिंग ने दी है। तभी मिस जिया गुस्से में बोली, तुम फिर से मेरी बेटी पर इल्जाम लगा रही हो। याओ याओ कहती है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। तभी मिस जिया उसे स्लैप मार देती है। फिर वो आदमी मिस जिया से बोला, आंटी आप इस लड़की को हिट क्यों कर रही हैं? याओ याओ चलो इन्हें इग्नोर करो, मैं तुम्हें फन के लिए ले चलता हूँ। ये कहकर वो उसे वहाँ से ले जाने लगता है, लेकिन याओ याओ कहती है, मैं तुम्हें नहीं जानती, प्लीज मुझे जाने दो। तभी वो आदमी बोला, तुम मुझे नहीं जानती लेकिन पैसों को तो जानती हो ना, तो तुम पैसों के लिए कुछ भी कर सकती हो। ये सब सुनकर मिस जिया बोली, ये कितनी शेमलेस लड़की है। ये कहकर वो वहाँ से जाने लगती है। तो याओ याओ उन्हें पकड़कर कहती है, आंटी मैं सच में इसे नहीं जानती, मेरी हेल्प करो। लेकिन मिस जिया उसे अवॉइड करके वहाँ से चली जाती है। फिर वो आदमी उसे एक रूम में ले जाता है। अगले सीन में मिस जिया अपनी असिस्टेंट से कहती है, इस लड़की की कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, यहाँ तक कि इसकी मदर भी इसकी केयर नहीं करती। तभी असिस्टेंट बोली, लेकिन उस लड़की की आंखें बिल्कुल आपकी तरह दिखती हैं, स्पेशली जब वो आपकी तरफ देखती है। मिस जिया उसकी बात को इग्नोर कर देती है और उससे बोली, वो लड़की अभी तक आई क्यों नहीं जिसका हमें इंटरव्यू लेना है। फिर वो अपने डैड के पास कॉल करती है और उससे कहती है, डैड वो लड़की तो यहाँ आई ही नहीं जिसका आपने इंटरव्यू लेने को बोला था। ग्रैंडपा बोले, क्या याओ याओ अभी तक वहाँ नहीं आई? ये सुनकर मिस जिया शॉक्ड हो जाती है। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि वो आदमी याओ याओ को हरेश कर रहा था। तभी याओ याओ उसके सर पर मारकर भागने लगती है, लेकिन वो आदमी उसे पकड़ लेता है और उसे मारने लगता है। फिर याओ याओ हेल्प के लिए चिल्ला रही होती है तो वो आदमी कहने लगा, अभी बाहर जो लेडी खड़ी थी उसने भी तुम्हें नहीं बचाया, तुम्हारी कोई केयर नहीं करता, अब तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता। ये कहकर वो उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है, लेकिन तभी वहाँ मिस जिया आ जाती है और उससे बोली, इसे टच करने की हिम्मत भी मत करना। फिर याओ याओ उसे धक्का मारकर मिस जिया के पास जाती है। तभी वो आदमी बोला, वो तुम्हें नहीं बचा सकती। ये कहकर वो याओ को स्लैप मारने वाला होता है, लेकिन मिस जिया उसका हाथ पकड़ लेती है और उससे कहती है, तुम जानते भी हो मैं कौन हूँ, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई इसे हाथ लगाने की। इसके बाद वो अपना जैकेट याओ को पहना देती है। फिर वो आदमी मिस जिया से बोला, लगता है तुम कुछ ज्यादा ही ब्रेव हो, अब यहाँ से बाहर जाओ। मिस जिया कहती है, तुम जानते भी हो इस वक्त तुम कहाँ खड़े हो? वो आदमी कहता है, ऑफ कोर्स ये जिया फैमिली का लग्जीरियस क्लब है और मैं ही यहाँ का लीडर हूँ। तभी मिस जिया मैनेजर के पास कॉल करती है। फिर याओ उसे बताती है कि मिस जिया है। ये सुनकर वो आदमी बोला, मुझे तुम्हारी कोई बकवास नहीं सुननी, तुमने जो मुझे सर पर चोट दी है तुम्हें उसका मुआवजा देना होगा, इसीलिए तुम मेरे साथ चलो। फिर वो उसे खींचकर वहाँ से ले जाने लगता है। तभी मिस जिया कहती है, तुमने सुना नहीं उसने क्या कहा? तो वो आदमी बोला, ये मेरी और उसके बीच की बात है, तुम होती कौन हो, क्या तुम इसकी मदर हो? तो मिस जिया कहती है हाँ। फिर वो आदमी कहता है, हाँ इसमें कोई डाउट नहीं, तुम दोनों बिल्कुल सिमिलर दिखती हो। अच्छा तो तुम दोनों मदर डॉटर निकली, तो फिर चलो एक काम करते हैं, हम तीनों साथ में फन करेंगे। फिर वो उन्हें खींचने लगता है। तभी याओ याओ कहती है, इन्हें टच करने की सोचना भी मत। तो वो आदमी बोला, लगता है बेटी अपनी मॉम से कुछ ज्यादा ही प्यार करती है। तभी वहाँ पर मैनेजर और सिक्योरिटी के लोग आ जाते हैं, जिन्हें देखकर वो आदमी कहता है, मैं यहाँ का लीडर हूँ तो तुम मुझे हाथ भी नहीं लगा सकते। इस पर मैनेजर बोली, शायद तुम ये भूल गई कि तुम्हें सैलरी जिया ग्रुप ही देता है। इस पर वो आदमी बोला, तो क्या हुआ, ये मिस जिया थोड़ी है। याओ याओ बोली, मैंने तुम्हें बताया था कि ये मिस जिया है, इसलिए इन्हें अफेंड मत करो। ये सुनते ही वो आदमी मिस जिया के पैरों में गिर जाता है और उससे कहता है, प्लीज मुझे माफ कर दो। मिस जिया बोली, तुम्हें माफी मुझसे नहीं याओ याओ से मांगनी चाहिए। फिर वो आदमी कहने लगा, आई एम सॉरी, मुझे मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, मैं मानता हूँ कि मैं गलत था। इस पर याओ याओ कहती है, तुमने पता नहीं कितनी इनोसेंट लड़कियों को हर्ट किया होगा। तो वो आदमी कहने लगा, नहीं मैंने ये सब पहली बार किया है, आज से पहले मैंने कभी किसी को परेशान नहीं किया, मुझसे ये सब करने के लिए यूनिंग ने कहा था, इसलिए मैं उन्हें मना नहीं कर सका। ये सुनकर मिस जिया शॉक्ड हो जाती है और उसे स्लैप मारकर बोली, तुम ये क्या नॉनसेंस बातें कर रहे हो, सिक्योरिटी इसे ले जाकर बाहर फेंक दो। तो वो आदमी रोते हुए बोला, मिस जिया प्लीज मुझे माफ कर दो, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। तभी वो लोग उसे वहाँ से बाहर ले जाते हैं। अगले सीन में मिस जिया याओ याओ से कहती है, अभी वो आदमी बहुत नॉनसेंस बातें किया जा रहा था, इसीलिए मैंने तुम्हारी मॉम होने का प्रिटेंड किया, कहीं तुम्हें बुरा तो नहीं लगा ना? याओ याओ कहती है, नहीं मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगा, आपने मुझे बचाया, मेरे लिए इतना ही काफी है। फिर मिस जिया कहती है, मेरे लिए तुम भी यूनिंग की तरह ही हो, मैंने सोचा कि अगर उसके साथ ऐसा होता तब भी क्या मैं उसे इग्नोर कर देती। फिर याओ याओ उन्हें थैंक्स कहती है और फिर बोली, ओ नो, मैं तो यहाँ इंटरव्यू देने के लिए आई थी, लेकिन अभी जो कुछ हुआ उसकी वजह से मैं लेट हो गई हूँ, आई थिंक इंटरव्यूअर अभी तक चले गए होंगे। तभी मिस जिया उसे उसके डिजाइन दिखाती है। उन्हें देखकर याओ याओ बोली, ये आपके पास कैसे आए? मिस जिया कहती है, तुम सेलेक्ट हो गई हो, मैं ही इंटरव्यूअर हूँ और जिया ग्रुप में तुम्हारा वेलकम है। तुम्हारे टैलेंट ने मुझे बहुत अट्रैक्ट किया है, क्या कोइंसिडेंस है ना, तुम दिखने में भी और टैलेंट में भी मेरी तरह हो। बाय द वे मैं तुमसे माफी मांगना चाहती हूँ, पार्टी वाले दिन मुझे तुम्हारे बारे में मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी। याओ बोली, तो क्या आप जानती हैं कि मैं सच बोल रही थी, फिर भी आपने मुझे प्रोटेक्ट नहीं किया? तो मिस जिया कहने लगी, तुम जानती हो ना कि एक बेटी मॉम के लिए कितनी इंपॉर्टेंट होती है, तो मैं उसके सामने तुम्हारी साइड कैसे लेती। तभी याओ को याद आता है कि उसकी मॉम तो उससे बिल्कुल प्यार नहीं करती और उसे बहुत ज्यादा टॉर्चर करती है। फिर मिस जिया उसे बताने लगती है कि जब यूनिंग पैदा हुई थी तब डॉक्टर्स ने कहा था कि मेरी जान को खतरा है, लेकिन फिर भी मैंने अपनी जान का रिस्क लेकर उसे बर्थ दिया, इसीलिए मैं उससे बहुत ज्यादा प्यार करती हूँ। आई एम सॉरी मैंने उस दिन तुम्हें प्रोटेक्ट नहीं किया। इस पर याओ बोली, कोई बात नहीं, यूनिंग को बहुत अच्छी मॉम मिली है। ये सुनकर मिस जिया बोली, सिली लड़की, दुनिया की सारी मॉम ऐसी होती है। याओ अपने मन में कहती है, लेकिन मेरी मॉम तो ऐसी नहीं है, ऐसा लगता है जैसे वो मुझसे हेट करती है। फिर मिस जिया उससे कहने लगी, यूनिंग एक बुरी लड़की नहीं है, उसके बर्थडे वाले दिन पता नहीं उसने ऐसा क्यों किया। इस पर याओ कहती है, आंटी आपको पता है जिस दिन इतने सारे लोगों के सामने मेरी इंसल्ट हुई थी उसी दिन मैं बीस साल की हो गई थी। मिस जिया बोली, इसका मतलब तुम्हारी और यूनिंग की डेट ऑफ बर्थ सेम है? याओ कहती है हाँ। फिर मिस जिया को फ्लैशबैक में एक सीन याद आता है जिसमें जियांग जब उसकी बेटी को लेकर जा रही थी तब वो मिस जिया से टकरा जाती है। तो मिस जिया उससे कहती है कि तुम्हारी बेटी रो रही है। ये सब याद करने के बाद वो याओ से बोली, तुम कौन से हॉस्पिटल में पैदा हुई थी? फ्रेंडशिप हॉस्पिटल? याओ कहती है, इस बारे में तो मुझे नहीं पता। इसके बाद मिस जिया अपने मन में कहती है, उस दिन हॉस्पिटल में जो मुझे लेडी मिली थी वो इसी की मॉम थी, लेकिन वो इसे इतनी जल्दी जल्दी में कहाँ लेकर जा रही थी। फिर वो उसके फेस को अच्छे से देखने लगती है। तभी याओ बोली, क्या हुआ, क्या ये मैटर आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट है? तो फिर मैं अपने अंकल से पूछ लेती हूँ। ये कहकर वो अपने अंकल के पास कॉल करती है जो हॉस्पिटल में याओ की डीएनए रिपोर्ट्स आने का वेट कर रहे थे। तभी एक नर्स बाहर आकर उससे कहती है, डीएनए रिपोर्ट्स आ गई हैं। फिर अंकल उसके हाथ से रिपोर्ट्स लेकर देखते हैं, लेकिन तभी उनके पास याओ का कॉल आ जाता है जो उससे कहती है, अंकल मैं ये पूछना चाहती हूँ कि मैं कौन से हॉस्पिटल में पैदा हुई थी। तो अंकल बोले, तुम मुझसे ऐसा क्यों पूछ रही हो? याओ बोली, अंकल आप बताओ तो सही। तभी अंकल अपने मन में कहते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि याओ को शक हो गया है कि वो जियांग की बायोलॉजिकल डॉटर नहीं है। फिर याओ कहती है, क्या फ्रेंडशिप हॉस्पिटल में? अंकल बोले, नहीं तुम उसमें पैदा नहीं हुई, बाय द वे मैं तुम्हें पिकअप करने के लिए आऊंगा। ये कहकर वो कॉल कट कर देते हैं। फिर वो उसकी डीएनए रिपोर्ट्स देखते हैं जो नेगेटिव आई थी। वहीं याओ मिस जिया से बोली, मेरे अंकल ने कहा कि मैं फ्रेंडशिप हॉस्पिटल में पैदा नहीं हुई थी। ये सुनकर मिस जिया अपने मन में कहती है, क्या मैं पागल हो गई थी, मैंने कैसे सोच लिया कि ये मेरी बेटी हो सकती है। फिर याओ बोली, आंटी क्या मेरा सच में सिलेक्शन हो गया है? तो मिस जिया कहती है, हाँ मैं अपनी असिस्टेंट से कहकर तुम्हें कॉन्ट्रैक्ट भिजवा दूंगी, अब से तुम जिया ग्रुप की एम्प्लॉय हो। याओ बोली, ठीक है मैं बहुत हार्डवर्क करूंगी। फिर मिस जिया कहती है, लेकिन साथ में तुम्हें स्ट्रॉन्ग भी बनना होगा, तुम खुद को दूसरों को बुली क्यों करने देती हो? याओ कहने लगी, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरी मॉम की लाइफ में और प्रॉब्लम्स आए, इसीलिए मैं ये सब सहन कर लेती हूँ। मिस जिया कहने लगी, लेकिन ये एक बैड हैबिट है, तुम्हें इसे चेंज करना चाहिए। अगले सीन में यू अंकल घर जाते हैं तो जियांग कहने लगी, क्या तुम ही ने याओ का रिज्यूम सबमिट करवाया था? अंकल कहते हैं, हाँ मैंने ही जिया ग्रुप में उसका रिज्यूम दिया। जियांग कहने लगी, याओ याओ मेरी बेटी है, तो तुम खुद से डिसीजन कैसे ले सकते हो? ये सुनकर अंकल बोले, क्या याओ याओ सच में तुम्हारी बेटी है? मैं हमेशा से जानने के लिए क्यूरियस था कि याओ याओ इतनी समझदार लड़की है, फिर भी तुम उसे इतना डांटती क्यों हो? ना ही तुम ये चाहती हो कि उसका करियर अच्छा हो, तुम उसे बस एक डिलीवरी गर्ल बनाकर रखना चाहती हो। जियांग गुस्से में बोली, हाँ उसे ये सब एक्सेप्ट करना पड़ेगा, उसकी किस्मत भी वैसी ही होगी जैसी हमारी है। मैं उसकी मॉम हूँ और मैं चाहती हूँ कि वो पूरी लाइफ मेरे साथ रहे। तभी अंकल बोले, बहुत जल्दी वो तुम्हें मॉम कहना बंद कर देगी। ये कहकर वो उसे रिपोर्ट्स दिखाते हैं, जिसे देखकर जियांग बोली, तुम्हारे पास ये रिपोर्ट्स कहाँ से आई? तो अंकल कहते हैं, तुम्हें उसकी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, क्या याओ याओ सच में तुम्हारी बेटी नहीं है? तो जियांग कहती है, हाँ याओ याओ मेरी बेटी नहीं है, क्योंकि मैंने अपनी बेटी को एक रिच फैमिली में दे दिया था और उनकी बेटी को उठा लिया। फिर अंकल यू कहते हैं, फिर तुम्हारी अपनी बेटी कहाँ है? जियांग बोली, इस बात को बीस साल हो चुके हैं, मुझे कैसे पता होगा कि वो कहाँ है, और अगर तुमने याओ याओ को वहाँ ले जाकर मेरी बेटी की लाइफ डिस्टर्ब की तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। ये कहकर वो उन रिपोर्ट्स को फोल्ड करके फेंक देती है। तभी याओ याओ वहाँ आकर उन रिपोर्ट्स को उठा लेती है। तो अंकल उससे बोले, तुम अभी तक सोई नहीं? याओ याओ कहती है, ये क्या है? तो अंकल कहते हैं, ये कचरा है। फिर जियांग उससे बोली, क्या तुमने अभी कुछ सुना? याओ याओ कहती है, नहीं मैं तो अभी अभी वापस आई। अंकल आप अपने लिए एक वेटर की जॉब ढूंढ रहे थे ना, कल मिस जिया एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली है, तो मैंने मिस जिया से उसके बारे में बात की। तभी जियांग उससे बोली, याओ याओ मैं तुम्हें कितनी बार समझा चुकी हूँ कि जिया फैमिली से दूर रहो, स्पेशली मिस जिया और मिस्टर हान से। ये सुनकर अंकल अपने मन में कहते हैं, जिया फैमिली का नाम सुनकर इन्हें क्या हो जाता है, कहीं ऐसा तो नहीं कि इनकी बेटी जिया फैमिली में है। अगले सीन में यूनिंग उस आदमी को डांट रही होती है जिसने याओ याओ को हरेश किया था। तभी वो आदमी उससे बोला, अचानक से वहाँ मिस जिया आ गई थी और वो कह रही थी कि याओ याओ उनकी बेटी है। ये सुनकर यूनिंग गुस्से में अपने आप से बोली, पहले इसने मेरे ग्रैंडपा को अपनी साइड किया और अब मेरी मॉम को भी। अगर तुमने मुझसे मेरी कोई चीज छीनने की कोशिश की तो तुम्हें इसकी कीमत चुकानी होगी। अगले दिन याओ याओ जिया ग्रुप की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाती है और वहाँ वो अपने आप से कहने लगी, ये तो बिल्कुल किसी ड्रीम जैसा लग रहा है। तभी उसे अंकल अपने पास बुलाते हैं जिन्हें वहाँ वेटर का काम मिला था, और वो उससे कहते हैं, तुम आज यहाँ पर सबसे सुंदर दिख रही हो, जब तुम स्टेज पर जाओ तो बिल्कुल नर्वस मत होना, तुम्हारे अंकल तुम्हें देख रहे होंगे। याओ याओ इसके लिए हाँ कहती है। तभी अंकल बोले, याओ याओ अगर मैं तुम्हारा बायोलॉजिकल अंकल नहीं हुआ तो? इस पर याओ याओ कहती है, अंकल आप ऐसी मीनिंगलेस बातें क्यों कर रहे हैं, वरना मैं बहुत सैड हो जाऊंगी। मैं यूनिंग से बहुत जेलस हूँ कि उसके पास इतनी अच्छी मॉम है जो उसे हर कंडीशन में सपोर्ट करती है, लेकिन मैं इस बात से खुश हूँ कि मेरे पास भी एक ऐसे अंकल हैं जो हर सिचुएशन में मेरी हेल्प करते हैं। ये सुनकर उसके अंकल अपने मन में कहते हैं, हाँ तुम्हारे अंकल हमेशा तुमसे प्यार करेंगे, ब्लड रिलेशन होना जरूरी तो नहीं। याओ याओ तुम मेरी नीस हो और हमेशा रहोगी। फिर याओ याओ उनसे कहने लगी, अंकल आपने दोबारा ऐसी बातें की ना तो मैं रोने लग जाऊंगी। फिर अंकल कहते हैं, आज तुम्हारे लिए बहुत बड़ा दिन है, बाय the way यूनिंग कहाँ पर है? जियांग बोली, आपको उससे क्या काम? अंकल कहते हैं, वो उसने वाइन ऑर्डर की थी। याओ याओ कहती है, वो जरूर अपने रूम में होगी। फिर अंकल उसे वाइन देने के लिए चले जाते हैं। अगले सीन में यूनिंग रेडी हो रही होती है, तभी यू अंकल उसे वाइन देने के लिए आते हैं। तो यूनिंग बोली, तुम यहाँ? अंकल कहते हैं, तो क्या हुआ? यूनिंग कहने लगी, क्या तुम्हारी इतनी औकात है जो तुम मुझे वाइन देने के लिए आए हो? अंकल बोले, प्लीज आप सोच समझ कर बात करो, क्या मैं यहाँ वेटर भी नहीं बन सकता? तो यूनिंग कहती है, तुम कुछ ज्यादा ही गरीब हो और अपने उस गरीब नीच से भी कह देना कि वो जल्द से जल्द अपनी गंदी बस्ती में वापस चली जाए, क्योंकि ये जगह उसकी औकात से बाहर है। तभी अंकल कहने लगे, याओ याओ आज यहाँ पर अपनी एबिलिटी की वजह से है, अगर तुम उसे एक्सेप्ट नहीं कर सकती तो अपनी मॉम से जाकर कहो। फिर यूनिंग बोली, चलो अपनी इस वाइन को वापस लेकर जाओ, मैं एक पुअर मैन के हाथों से वाइन नहीं ले सकती, पता नहीं तुम्हारे हाथों में कितने जर्म्स होंगे। ये कहकर वो उसके फेस पर वाइन फेंक देती है। तभी अंकल उसे गुस्से में स्लैप मारने वाले होते हैं तो यूनिंग बोली, तुम मुझे हिट करोगे? अगर तुमने मुझे टच करने की सोचा भी तो सिर्फ तुम्हें ही नहीं बल्कि उस याओ को भी घसीट कर यहाँ से बाहर निकाल दूंगी। ये सुनकर अंकल अपने आप पर कंट्रोल करते हैं। तभी यूनिंग की ड्रेस फट जाती है और अंकल उसकी बॉडी पर वो बर्थ मार्क देख लेते हैं और उससे बोले, क्या तुम्हारी बॉडी पर बर्थ मार्क है? तभी यूनिंग कहती है, तुम मुझे देख क्या रहे हो, मैं तुम्हारी आंखें फोड़ दूंगी। तभी अंकल को फ्लैशबैक में एक सीन याद आता है जिसमें वो जियांग को बता रहे थे कि उसकी बेटी की बॉडी पर बर्थ मार्क है। ये याद करने के बाद वो यूनिंग से बोले, तुम मेरी सिस्टर की बेटी हो। यूनिंग बोली, ये कैसी नॉनसेंस बातें कर रहे हो? अंकल कहने लगे, जब मेरी नीस पैदा हुई थी तब उसकी बॉडी पर भी सेम ऐसा ही बर्थ मार्क था, लेकिन मैंने कुछ दिन बाद देखा तो उसकी बॉडी से वो बर्थ मार्क गायब हो गया, लेकिन अब मैं सब समझ गया हूँ, तुम्हारी बॉडी पर वो बर्थ मार्क है तो तुम ही मेरी नीस हो। ये सुनकर यूनिंग गुस्से में बोली, मैं जिया फैमिली की डॉटर हूँ। अगले सीन में येतिंग की मॉम मिस जिया से बोली, मैंने सुना है कि यहाँ आज एक बहुत ग्रेट डिजाइनर आई है। तो मिस जिया कहती है हाँ, और उसके हमारी कंपनी के साथ कॉपरेशन करने से हमें बहुत फायदा होगा। तभी येतिंग उनसे बोला, मैंने आज पहली बार आपको यूनिंग के अलावा किसी और की तारीफ करते हुए सुना है। तो मिस जिया बोली, मैं तो तुम्हारी भी बहुत तारीफ करती हूँ, तभी तो आज तुम्हें इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुलाया है। फिर येतिंग की मॉम बोली, मैं भी ये जानने के लिए क्यूरियस हूँ कि कौन है वो डिजाइनर। फिर मिस जिया वहाँ पर याओ याओ को बुलाती है और उसे देखकर येतिंग की मॉम शॉक्ड हो जाती है। फिर अपने मन में बोली, ये तो याओ याओ है, एक फिश सेलर। इसके बाद मिस जिया उसे येतिंग की मॉम से इंट्रोड्यूस करवाती है। तभी येतिंग मिस जिया से बोला, क्या यही वो डिजाइनर है जिसकी बात आप कर रही थी? तो मिस जिया कहती है हाँ, और अब से ये मेरी असिस्टेंट भी है। फिर येतिंग उससे हैंडशेक करता है तो याओ याओ जल्दी से अपना हाथ हटा लेती है। फिर येतिंग की मॉम अपने मन में कहने लगी, फिश सेलर लड़की, ये मत सोचना कि तुम इतने अच्छे कपड़े पहनकर मेरे बेटे को फिर से सेड्यूस कर लोगी। फिर वो मिस जिया से बोली, यूनिंग कहाँ पर है? हमें आज उसकी और येतिंग की वेडिंग डेट के बारे में भी डिस्कस करना था। इस पर मिस जिया कहती है, मैंने भी उसे काफी टाइम से नहीं देखा, जरूर वो अभी मेकअप कर रही होगी। फिर येतिंग की मॉम बोली, चलो हम वहीं चलकर अपनी डॉटर इन लॉ से मिल लेते हैं। इसके बाद वो यूनिंग के रूम में जाने लगते हैं। वहीं दूसरी ओर अंकल यूनिंग से कह रहे थे, तुम्हें मेरे साथ डीएनए टेस्ट के लिए चलना होगा। तो यूनिंग बोली, तुम अपने आप को समझते क्या हो? मैंने कहा ना कि मैं जिया फैमिली की डॉटर हूँ। फिर वो अपने मन में कहती है, क्या सच में याओ याओ इस फैमिली की डॉटर है? फिर वो अंकल से बोली, तुम दोनों जरूर टीम बनाकर मुझे बेवकूफ बनाना चाहते हो, तुम दोनों एक रॉबर हो। फिर अंकल कहते हैं, ठीक है मैं सब लोगों को सच बताने जा रहा हूँ। तभी यूनिंग उन्हें रोकने लगती है। वहीं दूसरी ओर बाकी सब लोग उसके रूम के बाहर खड़े थे और उसके डोर खोलने का वेट कर रहे थे। फिर उसकी मॉम उन लोगों से कहने लगी, पता नहीं ये लड़की क्या करने में बिजी है, ये बहुत बिगड़ गई है। तभी येतिंग की मॉम कहने लगी, वो जिया फैमिली की प्रिंसेस है तो रेडी होने में टाइम तो लगेगा ही। फिर वो सब लोग वहाँ से चले जाते हैं। वहीं दूसरी ओर अंकल यूनिंग से कहने लगे, तुमने मुझे रोका क्यों? मुझे सबको सच बताना है। तभी यूनिंग कहने लगी, I am sorry, please आप इस बारे में किसी को मत बताना, बाहर काफी सारी मीडिया आई हुई है, उन्हें पता चलेगा तो ये सबके लिए अच्छा नहीं होगा। फिर अंकल बोले, मैं पूरे वर्ल्ड को बताना चाहता हूँ कि जिया फैमिली की प्रिंसेस तुम नहीं बल्कि याओ याओ है और तुमने उसे कितना बुली किया है। यूनिंग बोली, अंकल मैं फ्यूचर में ऐसा कभी नहीं करूंगी। अंकल बोले, क्या कहा तुमने? यूनिंग कहती है, आपने ही तो कहा था कि मैं आपकी नीस हूँ और मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, जब तक ये प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म ना हो तब तक किसी को कुछ मत बताना, क्योंकि आज याओ याओ के लिए भी बहुत बड़ा दिन है।
वो आज अपने डिजाइन से जिया ग्रुप को रिप्रेजेंट करने वाली है और फू फैमिली के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करेगी, लेकिन अगर आज आपने ये सब बताया तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कैंसिल हो सकती है। अंकल बोले, तुम मुझसे झूठ तो नहीं बोल रही ना? यूनिंग कहती है, मेरे अंकल हो, मैं डेफिनेटली फ्यूचर में आपकी बहुत रिस्पेक्ट करूंगी, आप मेरे बायोलॉजिकल अंकल हैं। फिर अंकल इस बारे में किसी को ना बताने के लिए मान जाते हैं। अगले सीन में यूनिंग याओ के पास जाकर उसे वाइन देती है तो याओ बोली, तुम्हारा मेरे पास आने का जरूर कोई रीजन होगा। यूनिंग कहती है, नहीं मैं तो बस तुम्हारी सक्सेस को सेलिब्रेट करने आई हूँ। पहले तो तुमने मेरे ग्रैंडपा और मॉम का दिल जीत लिया और अब तुम सबकी नजरों में एक शाइनिंग स्टार बन गई हो। लोग तो ये भी भूल गए कि मैं भी एक डिजाइनर हूँ। याओ बोली, मैं तो बस अपनी जॉब अच्छे से करना चाहती थी, मैंने तुमसे कॉम्पिटिशन करने के बारे में कभी नहीं सोचा। यूनिंग धीरे से कहती है, तुम्हारी एग्जिस्टेंस ही मेरे लिए एक कॉम्पिटिशन है। फिर वो उससे बोली, खैर मैं जिया फैमिली की मेंबर हूँ तो तुम यहाँ मुझे रिप्लेस नहीं कर सकती। मैंने लास्ट टाइम तुम्हारी सबके सामने इंसल्ट की, उसके लिए सॉरी। आई होप तुम मुझे माफ कर दोगी। इसके बाद याओ उसकी दी हुई वाइन को ड्रिंक करती है और उससे बोली, ठीक है मैं पास्ट को भूल चुकी हूँ। तभी यूनिंग को फ्लैशबैक में एक सीन याद आता है जिसमें उसने याओ की वाइन में एक मेडिसिन मिला दी थी। ये याद करने के बाद वो याओ से बोली, मेरी मॉम ने मुझसे फू अंकल को बुलाने के लिए कहा था जो येतिंग की डैड है, लेकिन मैं उन्हें बुलाना तो भूल ही गई। याओ क्या मेरी जगह पर तुम उन्हें बुलाकर ला सकती हो? याओ इसके लिए हाँ कह देती है और उन्हें बुलाने के लिए चली जाती है। अगले सीन में याओ उन्हें बुलाने जा रही होती है, लेकिन तभी उसे अचानक से चक्कर आने लगते हैं और फिर येतिंग उसे एक रूम में खींच लेता है और उससे कहने लगा, मुझे पता चला है कि मेरी मॉम ने तुम्हें धमकी दी थी मुझे छोड़ने के लिए। याओ बोली, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। येतिंग बोला, मैं सब कुछ तुमसे पूछना चाहता हूँ, प्लीज मुझे बताओ कि तुमने मुझे क्यों छोड़ा था। अगर तुम मुझे बता दोगी तो मुझे किसी और से शादी नहीं करनी पड़ेगी। लेकिन याओ कहती है, अब बहुत लेट हो चुका है। फिर येतिंग उससे बोला, तुम्हारा हेड बहुत गर्म हो रहा है। फिर वो उसे उठाकर वहाँ से ले जाने लगता है, लेकिन तभी याओ उसे सेड्यूस करने लगती है और उसके क्लोथ्स रिमूव कर रही होती है। फिर येतिंग भी उसे किस करने लगता है। वहीं दूसरी ओर याओ की स्टेज पर आने के लिए अनाउंसमेंट होती है, लेकिन वो वहाँ पर नहीं थी। तभी यूनिंग अपने ग्रैंडपा से कहती है, वो मिस्टर फू को बुलाने के लिए गई थी लेकिन अभी तक आई नहीं। ये सुनकर येतिंग की मॉम बोली, अभी मेरे हस्बैंड को भी सेड्यूस कर रही है। इसके बाद सभी लोग याओ को ढूंढने के लिए चले जाते हैं। तभी मिस जिया उसे रोकते हुए बोली, आपको जरूर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई होगी, याओ ऐसी लड़की नहीं है। तो येतिंग की मॉम बोली, उसने कुछ साल पहले मेरे बेटे को भी सेड्यूस किया था, अगर आज वो मेरे हस्बैंड के साथ हुई तो मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। फिर मीडिया रिपोर्टर्स वहाँ अपना अपना कैमरा लेकर खड़े हो जाते हैं। इसके बाद मिस्टर फू अपने रूम का डोर खोलते हैं। फिर उनकी वाइफ उनसे कहती है, याओ कहाँ पर है? मिस्टर फू कहने लगे, याओ यहाँ की होगी, मैं तो आधे दिन से यहाँ रेस्ट कर रहा हूँ और कोई मुझे बुलाने नहीं आया। ये सुनकर यूनिंग अपने मन में कहती है, ये सब क्या हो गया, याओ कहाँ चली गई? फिर येतिंग की मॉम कहती है, येतिंग भी तो यहाँ से गायब है। ये सुनकर यूनिंग येतिंग के रूम की तरफ जाती है। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि वो दोनों एक दूसरे के साथ इंटीमेट हुए थे। तभी याओ उससे सॉरी बोलकर वहाँ से जाने लगती है। तो येतिंग बोला, तुमने जो किया है तुम्हें उसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहना होगा। इस पर याओ कहती है, तुम अब यूनिंग के फियांसे हो, हमारे बीच कोई रिलेशन होना ठीक नहीं है। तभी येतिंग उसे अपने क्लोज खींच लेता है और फिर उसे किस करने लग जाता है। तभी वहाँ पर मीडिया और बाकी सब लोग आकर उन्हें देख लेते हैं। तो याओ उससे दूर हट जाती है। फिर यूनिंग उससे गुस्से में बोली, याओ मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। ये कहकर वो उसे हिट करने के लिए आती है, लेकिन येतिंग उसे रोक लेता है। फिर मीडिया रिपोर्टर्स बात करने लगते हैं कि लगता है इस डिजाइनर की नजर मिस्टर फू पर नहीं बल्कि उनके बेटे पर थी।
शायद इसकी वजह से ही इन दोनों फैमिलीज के बीच कॉपरेशन हो रहा था। तभी मिस जिया वहाँ आकर उसे थप्पड़ मार देती है। तो याओ कहती है, मेरी वाइन में मेडिसिन मिलाई गई थी। फिर येतिंग की मॉम कहने लगी, तुमने तीन साल पहले भी मेरे बेटे को सेड्यूस किया था और अभी भी उसका पीछा नहीं छोड़ रही। तभी येतिंग कहता है, मॉम आपने इसे मुझे छोड़ने के लिए फोर्स किया था। तो उसकी मॉम कहती है, हाँ क्योंकि ये तुम्हारे लायक नहीं है और आज सब लोगों ने इसका ट्रू फेस देख ही लिया है। फिर येतिंग बोला, ठीक है आज सब लोग यहाँ हैं तो मैं एक बात अनाउंस करना चाहता हूँ, मैंने अपनी लाइफ में सिर्फ और सिर्फ याओ से प्यार किया है और मैं शादी भी उसी से करूंगा। यूनिंग गुस्से में कहने लगी, तुम इतने सारे लोगों के सामने मेरी इंसल्ट कर रहे हो। येतिंग बोला, तुमने भी तो याओ याओ की इंसल्ट की थी, तो मैं बस तुम्हें उसी तरह से ट्रीट कर रहा हूँ जैसे तुम दूसरे लोगों को करती हो। फिर यूनिंग अपनी मॉम से बोली, मॉम देखा आपने, आप और ग्रैंडपा इस लड़की से बहुत प्यार करते थे ना, अब देखो इसने मुझसे मेरा प्यार छीन लिया। ये कहकर वो अपने बालों से हेयर पिन निकालती है और अपनी गर्दन पर रखकर बोली, आप इसी लड़की को अपनी डॉटर बना लो, मैं मर जाती हूँ। तभी उसकी मॉम उसे रोक लेती है, जिससे उनके हाथ में चोट आ जाती है। तो याओ उनसे कहती है, आंटी आपको चोट आई है, चलो मैं आपको बैंडेज के लिए ले चलती हूँ। तभी मिस जिया उसे एक स्लैप मार देती है और कहती है, अब मेरे सामने प्रिटेंड करना बंद कर दो, मुझे सच में रिग्रेट हो रहा है कि मैंने तुम पर ट्रस्ट किया। याओ बोली, मुझे सच में किसी ने फंसाया है। मिस जिया कहती है, मैं तुम पर दोबारा कभी ट्रस्ट नहीं करूंगी, मुझे तो उस आदमी से तुम्हें बचाना ही नहीं चाहिए था। तभी याओ बोली, आंटी आप ही ने तो मुझसे स्ट्रॉन्ग बनने के लिए कहा था। तो मिस जिया कहती है, मुझे नहीं पता था कि तुम उसे मुझ पर ही यूज करोगी, तुमने जानबूझकर मुझे अप्रोच किया ताकि जिया फैमिली को डिस्ट्रॉय कर सको, तुम मेरी बेटी की खुशियां छीनना चाहती हो। याओ बोली, मुझे यूनिंग ने जानबूझकर फंसाया है, ग्रैंडपा आप तो मेरा यकीन करते हैं ना? ग्रैंडपा बोले, मुझे ग्रैंडपा कहकर मत बुलाओ, मैं तुम्हारा ग्रैंडपा नहीं हूँ, मैं सिर्फ यूनिंग का ग्रैंडपा हूँ, मुझे रिग्रेट हो रहा है कि मैंने तुम्हें अपने घर में आने दिया। फिर वो येतिंग की फैमिली से बोली, मुझे आप लोगों के साथ कोई कॉपरेशन नहीं करनी, तुम लोगों ने आज मेरी बेटी को बहुत हर्ट किया है, तुम्हें उसकी कीमत चुकानी होगी। तभी वहाँ पर यू अंकल आ जाते हैं और उनसे बोले, यूनिंग तुम्हारी बेटी नहीं है। फिर वो मीडिया रिपोर्टर से कहता है, सब लोग अपने कैमराज ऑन कर लो, तुम लोगों को आज एक ट्रेंडिंग न्यूज मिलने वाली है, क्योंकि मैं यहाँ एक सच एक्सपोज करने आया हूँ। तभी याओ बोली, अंकल आप ये क्या कर रहे हैं? तो अंकल कहते हैं, याओ याओ I am sorry, तुम्हारे अंकल पहले थोड़े सेल्फिश हो गए थे, मैं तुम्हें हमेशा अपनी नीस बनाकर रखना चाहता था, इसलिए मैंने इस बात को सीक्रेट रखा, लेकिन आज तुम्हारी हैप्पीनेस के लिए मुझे सबको सच बताना होगा। तभी यूनिंग उनसे चुप होने के लिए कहती है। तो अंकल उससे बोले, मैं तुम्हें अब याओ याओ को और बुली नहीं करने दूंगा। तभी यूनिंग अपने ग्रैंडपा से बोली, ग्रैंडपा आप इन पर कोई एक्शन क्यों नहीं लेते? तो ग्रैंडपा कहते हैं, एक बार हम सुन तो लेते हैं वो क्या कहना चाहता है। फिर अंकल बोले, इसकी वेस्ट पर एक बर्थ मार्क है और सेम बर्थ मार्क मेरी सिस्टर की बेटी की बॉडी पर भी था। तभी यूनिंग अपने ग्रैंडपा से कहती है, ग्रैंडपा इन्होंने मेरे रूम में आकर मुझे परेशान किया, इनकी मुझ पर गंदी नजर है, मुझे नहीं पता ये कौन से बर्थ मार्क की बात कर रहा है, लेकिन इसने जानबूझकर मेरे क्लोथ्स फाड़ दिए और मैं चिल्लाकर सबको बुलाती इससे पहले वो वहाँ से भाग गया। ये सुनकर अंकल बोले, यूनिंग तुम और कितना नीचे गिरोगी? तभी यूनिंग कहने लगी, मैंने आपसे प्रॉमिस भी किया था कि मैं आज के बाद याओ को बुली नहीं करूंगी, आप मुझे हर्ट ना करें। अंकल कहने लगे, तुम ये दिखावा करना बंद कर दो और सब लोगों को अपना बर्थ मार्क दिखाओ। तभी मिस जिया याओ से कहती है, तुम भी अपने अंकल के साथ मिली हुई हो ना, ताकि मेरी बेटी की जगह ले सको और मेरी डॉटर बन जाओ। तभी अंकल कहते हैं, वो सच में तुम्हारी डॉटर है। तो मिस जिया कहने लगी, मेरी सिर्फ एक ही डॉटर है और वो यूनिंग है, तुम पुअर लोग इतना नीचे गिर सकते हो मैंने सोचा नहीं था, मेरी डॉटर बनने की तुम्हारी औकात नहीं है। तभी येतिंग की मॉम बोली, पहले तो तुमने मेरे बेटे को सेड्यूस किया और अब तुम यूनिंग की जगह लेने आई हो।
तुम इतनी शेमलेस कैसे हो सकती हो? याओ याओ कहने लगी, मेरे पास मेरी मॉम है और मेरे अंकल भी, मेरी खुद की अपनी एक फैमिली है, तो मैं किसी और की जगह क्यों लेना चाहूंगी। फिर येतिंग कहता है, याओ याओ ने मुझे सेड्यूस नहीं किया, हमारे बीच ये सब इसलिए हुआ क्योंकि मैं भी उसे लाइक करता हूँ। फिर यूनिंग अपनी मॉम से बोली, मॉम इसके अंकल ने मुझे बुली किया है, मैं अब और जीना नहीं चाहती। याओ याओ बोली, तुम ये नॉनसेंस बातें मत करो, मेरे अंकल ऐसे पर्सन नहीं है जैसा तुम बोल रही हो। तभी मिस जिया उसके अंकल से बोली, तुमने मेरी बेटी को टच करने की कोशिश की है, मैं तुम्हें इतनी आसानी से नहीं जाने दूंगी, पुलिस को कॉल करो। तभी याओ याओ बोली, आंटी प्लीज एक बार अच्छे से इन्वेस्टिगेशन करवाओ। लेकिन मिस जिया बोली, मैं सिर्फ अपनी बेटी पर यकीन करूंगी, मैं तुम्हारे अंकल को पूरी लाइफ के लिए जेल भिजवा सकती हूँ। अब याओ याओ के पास कोई रास्ता नहीं था तो वो अपने अंकल को वहाँ से भागने के लिए कहती है। फिर उसके अंकल वहाँ से भाग जाते हैं और सिक्योरिटी गार्ड्स उनका पीछा करने लगते हैं। इसके बाद एक आदमी आकर उसके अंकल को टक्कर मार देते हैं। फिर याओ याओ भागते हुए जल्दी से अपने अंकल के पास जाती है और वो बहुत ज्यादा रोने लगती है। तभी उसके अंकल कहने लगे, याओ याओ डरो मत। तभी याओ याओ कहती है, कल आप बोलना बंद करो, मैं एम्बुलेंस को कॉल करती हूँ। तभी अंकल बोले, अगर मैंने अभी नहीं कहा तो बहुत लेट हो जाएगा, मैं हमेशा तुम्हारा ही अंकल रहूंगा। और इतना कहकर वो बेहोश हो जाते हैं। तभी वहाँ पर येतिंग आता है तो याओ याओ रोते हुए उससे बोली, एम्बुलेंस को कॉल करो। अगले सीन में याओ याओ हॉस्पिटल में होती है और उसकी मॉम वहाँ आकर उसे थप्पड़ मार देती है और उससे बोली, तुमने उसे वहाँ वेटर बनने के लिए कहा ना, और वहाँ प्रॉब्लम भी तुम्हारी वजह से हुई, तुम्हारी वजह से मेरे भाई की ये हालत है। याओ याओ कहती है, अब मुझे हिट करना चाहती है तो कर सकती है। तभी उसकी मॉम चिल्लाते हुए बोली, काश मैंने तुम्हारा गला घोट कर मार दिया होता। ये कहकर वो फिर से उसे मारने लगती है, लेकिन येतिंग उन्हें रोक लेता है। तो जियांग उनसे बोली, तुम तो यूनिंग के फियांसे हो ना, तुम्हें उसके साथ होना चाहिए था, तो तुम याओ याओ के साथ क्या कर रहे हो? तभी येतिंग बोला, शुरू से लेकर आज तक मैं सिर्फ याओ याओ से शादी करना चाहता था। ये सुनकर जियांग बोली, ओ तो अब मुझे समझ आया, तुम वहाँ जॉब करने नहीं बल्कि लोगों को सेड्यूस करने जाती हो, जैसी तुम्हारी मॉम है वैसी ही तुम हो। तभी उन्हें रियलाइज होता है कि उन्होंने ये क्या बोल दिया। याओ याओ उनसे कुछ बोल पाती तभी वहाँ एक डॉक्टर आती है। तो जियांग उससे पूछती है कि मेरा भाई कैसा है, तो डॉक्टर बोला, फ्यूनरल की तैयारी कर लो। ये सुनकर याओ याओ को बहुत बड़ा शौक लगता है और वो रोते हुए कहने लगी, मेरे अंकल नहीं मर सकते, ये इम्पॉसिबल है। तभी जियांग उसके पास आती है और उससे कहती है, तुम्हारी वजह से मेरे भाई की डेथ हुई है, मैं तुम्हें भी मार डालूंगी, अगर तुम उसे लेकर जिया फैमिली में ना गई होती तो आज वो जिंदा होता, तुम अपनी किस्मत को एक्सेप्ट क्यों नहीं कर लेती। तभी येतिंग उससे बोला, इसे पहली बार अपना टैलेंट दिखाने का मौका मिला है और आज नहीं तो कल ये एक शाइनिंग स्टार होगी। तभी याओ याओ चिल्लाकर बोली, तुम लोग ये सब बातें करना बंद करो। फिर उसकी मॉम कहने लगी, जिस दिन से मैं इसे घर लेकर आई हूँ तब से ये मेरे लिए सिर्फ प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रही है और अब इसने मेरे भाई को भी मार डाला। तभी याओ याओ कहने लगी, मॉम प्लीज। तभी जियांग उससे कहती है, मॉम मत कहो। ये कहकर वो उसे नीचे गिरा देती है और फिर उसे वहीं छोड़कर चली जाती है। अगले सीन में ग्रैंडपा को अंकल की कही हुई बात याद आ रही थी कि यूनिंग की बॉडी पर एक बर्थ मार्क है। तभी वहाँ पर यूनिंग आ जाती है और उससे कहती है, ग्रैंडपा आपने मुझे बुलाया? तो ग्रैंडपा उसके पास जाकर बोले, क्या तुम्हारी बॉडी पर सच में एक बर्थ मार्क है, मुझे दिखाओ। तो यूनिंग बोली, ग्रैंडपा आप उस आदमी की बात मान रहे हैं? इस पर ग्रैंडपा कहते हैं, मैं तो बस कंफर्म करना चाहता हूँ।
फिर यूनिंग उन्हें अपना बर्थ मार्क दिखाने लगती है, लेकिन वो देखते हैं कि वहाँ पर एक बैंडेज लगी हुई थी। तो ग्रैंडपा बोले, ये क्या हुआ? यूनिंग कहती है, उस आदमी ने मुझे गलत इरादों से यहाँ टच किया था, इसीलिए मैंने वहाँ से अपनी स्किन हटा दी। अब हमें फ्लैशबैक में एक सीन दिखाया जाता है जिसमें यूनिंग अपने आप से कहती है, लगता है इस बर्थ मार्क से मेरी आइडेंटिटी एक्सपोज हो सकती है, लेकिन मुझसे मेरी जगह कोई नहीं छीन सकता। ये कहकर वो अपने बर्थ मार्क को हटा देती है। अब ग्रैंडपा उससे कह रहे होते हैं, तुमने अपने साथ ये सब क्यों किया? जब ये बात तुम्हारी मॉम को पता चलेगी तो उन्हें कितना बुरा लगेगा। फिर यूनिंग कहती है, ग्रैंडपा आपको मेरे लिए सैड फील हो रहा है, लेकिन मैंने नोटिस किया था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद से आप वियर्ड बिहेव कर रहे हैं। तो ग्रैंडपा बोले, क्योंकि उसके जस्ट बाद ही याओ याओ के अंकल की डेथ हो गई। इस पर यूनिंग कहती है, उसने मुझे हरेश किया था। फिर वो जब भाग रहे थे तब एक कार ने उन्हें टक्कर मार दी, वो यही डिजर्व करता है। फिर ग्रैंडपा बोले, तुम इतनी क्रूल कैसे हो सकती हो? यूनिंग कहती है, तो आप क्या चाहते हैं कि मैं उसके लिए सैड फील करूं? इस पर ग्रैंडपा कहते हैं, हाँ, तुम्हें जिया फैमिली की तरफ से उनके फ्यूनरल में जाना होगा। यूनिंग इसके लिए मना करती है। तभी ग्रैंडपा बोले, ठीक है, अगर तुम नहीं जाना चाहती तो मैं जिया फैमिली का वारिस किसी और को बनाऊंगा। यूनिंग बोली, ग्रैंडपा आप मेरे लिए इतना क्रूल कैसे हो सकते हैं, क्या याओ याओ की वजह से? ग्रैंडपा बोले, इन सब का उससे कोई लेना देना नहीं, मैं बस किसी हार्टलेस पर्सन को जिया फैमिली का वारिस नहीं बना सकता। ये कहकर वो वहाँ से चले जाते हैं। अगले सीन में जियांग अपने भाई का फ्यूनरल कर रही होती है। तभी वहाँ याओ याओ आकर बोली, मॉम मुझे आखिरी बार अंकल को देखने दो। तो उसकी मॉम कहती है, अच्छा होगा कि तुम यहाँ से चली जाओ। याओ याओ बोली, मैं अपने अंकल के फ्यूनरल में शामिल होना चाहती हूँ। तो जियांग बोली, तुम्ही ने उन्हें मारा है और अब तुम्हें उनका फ्यूनरल करना है। याओ याओ कहने लगी, मॉम उन्हें मैंने नहीं मारा, ये सब यूनिंग ने किया है। जियांग कहती है, यूनिंग ऐसा कभी नहीं कर सकती। याओ याओ रोते हुए बोली, मॉम आप एक आउटसाइडर पर ट्रस्ट कर सकती हैं, लेकिन अपनी बेटी पर नहीं। जियांग बोली, मैं तुम्हें पहले भी बता चुकी हूँ, यूनिंग तुमसे सौ गुना अच्छी है। आज के बाद मुझे कभी मॉम मत बुलाना और ना ही कभी मेरे घर में कदम रखना। याओ याओ उनके पैरों में गिरकर बोली, मॉम प्लीज मुझे माफ कर दो। तो जियांग कहती है, मैं तुमसे कभी प्यार नहीं करती थी, तुम मेरी डॉटर नहीं हो, निकलो यहाँ से। ये कहकर वो उन्हें दूर धक्का मार देती है और फिर उसे बार बार धक्का मारकर वहाँ से निकालने लगती है। तभी याओ याओ को फ्लैशबैक में एक सीन याद आता है जिसमें उसके अंकल उसे एक पोएम सुना रहे थे। तभी याओ याओ अपने अंकल से कहती है, अंकल उन स्टार्स को देखो, वो कैसे चमक रहे हैं, मैं कभी स्टार नहीं बन सकती। तो अंकल कहते हैं, किसने कहा, जब तुम बड़ी हो जाओगी तब डेफिनेटली एक शाइनिंग स्टार बनोगी। फिर याओ याओ बोली, तो फिर जब मैं शाइनिंग स्टार बन जाऊंगी तब तो मेरी मॉम मुझसे हेट नहीं करेंगी ना? इस पर अंकल कहते हैं, तुम्हारी मॉम तुमसे हेट नहीं करती, उन्हें बस अपना लव एक्सप्रेस करना नहीं आता। तुम अपनी मॉम को थोड़ा टाइम दो, फिर देखना वो तुमसे बहुत प्यार करेंगी। ये सब याद करते हुए याओ याओ वहाँ से जा रही होती है। तभी वहाँ बहुत तेज बारिश होने लगती है और वो वहीं पर बेहोश हो जाती है। फिर वहाँ पर येतिंग अम्ब्रेला लेकर आता है। याओ याओ उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है। तभी येतिंग उससे बोला, शाइनिंग स्टार ऐसे नहीं होते, चलो अब खड़े हो जाओ। ये कहकर वो उसे उठा लेता है, लेकिन याओ याओ बोली, मुझे अपने अंकल के साथ रहना है। तभी येतिंग उसे रोकते हुए कहता है, चलो मैं तुम्हें घर ले चलता हूँ। याओ याओ बोली, अब मेरा कोई घर नहीं है, मुझसे कोई प्यार नहीं करता। तभी येतिंग बोला, तुम मेरी तरफ देखो, जहाँ मैं हूँ वहीं तुम्हारा घर है, मुझे तुम अपनी फैमिली बनने दो, मैं तुम्हारी केयर करूंगा और मैं तुमसे प्यार करूंगा। लेकिन याओ याओ बोली, मैं कोई शाइनिंग स्टार नहीं हूँ, मैंने अपने अंकल को मार डाला। येतिंग कहने लगा, याओ याओ तुम ऐसा कैसे कह सकती हो, तुम्हें याद है जब हम पहली बार मिले थे, अब तुम कितनी स्ट्रांग हुआ करती थी।
अगर इस वक्त तुम्हारे पास होप नहीं है तो क्या हुआ, मैं तुम्हारे साथ हूँ। पहले मुझे समझ नहीं आया था कि मुझे क्या करना चाहिए, मैं अपने लिए भी डिसीजन नहीं ले पाया, लेकिन अब मैं अच्छे से समझ चुका हूँ कि मुझे क्या चाहिए। मैं तुमसे प्यार करना चाहता हूँ, तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ और तुम्हारी केयर करना चाहता हूँ। प्लीज मेरे साथ घर चलो, तुम्हारे अंकल अब जा चुके हैं और तुम्हें इस वक्त केयर की जरूरत है। मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूंगा। फिर याओ उसे रोते हुए हक कर लेती है। वहीं मिस जिया उसे देख रही होती है और अपने आप से बोली, मुझे इस लड़की के लिए इतना बुरा क्यों लग रहा है। तभी उसकी असिस्टेंट कहती है, मिस जिया क्या आप वहाँ जाना चाहती हैं? तभी उसके पास ग्रैंडपा का कॉल आता है जो उसे वापस आने के लिए कहते हैं। इसके बाद वो वहाँ से चली गई। इसके बाद ग्रैंडपा का असिस्टेंट उनसे बोला, मुझे लगता है कि पिछली बार जो मैंने डीएनए रिपोर्ट्स दी थी उनमें कुछ गड़बड़ थी। ग्रैंडपा बोले, हाँ मुझे भी कुछ गलत लग रहा था। तुम एक काम करो, किसी तरह याओ याओ का हेयर सैंपल लो और उसके डीएनए को जिया के डीएनए से मैच करो। असिस्टेंट इसके लिए हाँ कहकर वहाँ से चला गया। अगले सीन में मिस्टर हान जियांग के पास जाता है तो जियांग उससे कहती है, तुम यहाँ क्यों आए हो? हान बोला, एक वक्त था जब तुम मुझे अपने पास बुलाने के लिए मुझसे भीख मांग रही थी और अब जब मैं आया हूँ तो तुम मेरा welcome नहीं करोगी। तो जियांग कहने लगी, तुम तो जिया फैमिली की सन इन लॉ हो और मैं तुम्हारी पुरानी लवर। फिर हान बोला, मैं यहाँ तुमसे कोई नॉनसेंस बातें करने नहीं आया, ये बताओ तुम अपनी डॉटर को लेकर मेरी फैमिली में क्यों आई थी? जियांग बोली, क्या तुम डर गए कि कहीं मैं तुम्हारी रेपुटेशन बर्बाद ना कर दूं? फिर हान कहता है, मैंने तुम्हें अबॉर्शन कराने के पैसे दिए थे, फिर तुमने अपनी बेटी से छुटकारा क्यों नहीं पाया? खैर अच्छा होगा कि तुम उसे अपनी औकात में रहने के लिए कहो। तभी जियांग बोली, क्या हो अगर मैं ये कहूँ कि यूनिंग मेरी बेटी है और याओ मिस जिया की? ये सुनकर हान बोला, ये तुम क्या नॉनसेंस बातें कर रही हो? तभी यूनिंग ये सब सुन लेती है। फिर जियांग उसके पास जाती है तो यूनिंग बोली, मुझे टच मत करना, दोबारा कहो अभी तुमने क्या कहा? तुम कह रही हो कि मैं तुम्हारी बेटी हूँ? जियांग कहती है, हाँ, क्योंकि मैंने तुम्हें याओ याओ के साथ एक्सचेंज कर दिया था, तुम ही मेरी बेटी हो। फिर यूनिंग बोली, अच्छा तो याओ याओ के अंकल सच कह रहे थे, लेकिन मैं तुम्हें अपनी मदर नहीं मानती। फिर उसके डैड बोले, यूनिंग तुम यहाँ से जाओ, हम घर चलकर बात करते हैं। लेकिन यूनिंग कहती है, आप ये सब कैसे कर सकते हैं, आप ही ने इनसे मेरा अबॉर्शन करने के लिए कहा था। तभी जियांग बोली, लेकिन मैंने अबॉर्शन नहीं कराया, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और इसीलिए मैंने तुम्हें जिया फैमिली के साथ एक्सचेंज कर लिया ताकि तुम्हें सारी खुशियाँ मिल सके। तभी यूनिंग उन्हें थप्पड़ मार देती है और उनसे बोली, तुमने मुझे इसलिए रिप्लेस किया क्योंकि तुम मुझसे प्यार करती थी या फिर तुम जिया फैमिली से रिवेंज लेना चाहती थी, लेकिन मैं तुम्हें अपनी फैमिली को डिस्ट्रॉय नहीं करने दूंगी। अपनी बेटी को लेकर इस सिटी से निकल जाओ। अच्छा हुआ कि उसका अंकल मर गया, वरना वो मेरा सच सबको बता देता। ये सुनकर जियांग बोली, तुम ऐसा कैसे कह सकती हो, वो तुम्हारे अंकल हैं। यूनिंग बोली, शट अप, मेरा कोई अंकल नहीं है और मैं तुम्हें भी अपनी मदर नहीं मानती। अगर तुम सच में मेरा भला चाहती हो तो इस सीक्रेट को सीक्रेट ही रहने दो। सुना तुमने? जियांग कहती है, हाँ, अगर तुम्हें इससे खुशी मिलती है तो मैं ऐसा ही करूंगी। फिर वो अपने डैड के साथ वहाँ से चली जाती है। इसके बाद जियांग रोते हुए अपने आप से बोली, मेरी बेटी ऐसी कैसे हो सकती है? इसके बाद मिस्टर हान अपनी बेटी से कहते हैं, प्लीज इस बारे में अपनी मॉम को कुछ मत बताना। इस पर यूनिंग बोली, मुझे पता नहीं था कि मेरे डैड इतने डरपोक हैं। खैर अभी मेरी और आपकी कंडीशन सेम है, मैं मॉम को कुछ नहीं बताऊंगी और आप भी अपना मुंह बंद रखना। अगले सीन में येतिंग याओ याओ के बाल सुखा रहा होता है। तभी याओ याओ उससे बोली, क्या तुम सच में मुझे इस बात के लिए ब्लेम नहीं कर रहे कि मैं तुम्हें बिना कुछ बताए तुम्हें छोड़कर चली गई थी? इस पर येतिंग बोला, तुम जब अचानक से मुझे छोड़कर गई तो मुझे काफी वियर्ड लगा, और मेरी मॉम ने मुझे बताया कि तुम मुझे पैसों के लिए छोड़कर गई हो, लेकिन अगर तुम मेरे पास वापस आओगे तो तुम्हें पैसों की कोई कमी नहीं होगी, मैं तुम्हें अपने सारे पैसे स्पेंड करने दूंगा। इस पर याओ कहती है, मैं तुम्हें पैसों की वजह से नहीं छोड़कर गई, बल्कि तुम्हारी मॉम ने मुझसे कहा था। ये सुनकर येतिंग बोला, क्या मेरी मॉम ने तुम्हें धमकी दी थी? तो याओ बोली, तुम्हारी मॉम ने कहा कि मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ और उन्होंने ये भी कहा कि वो हमारे बारे में मेरी मॉम को बता देंगी, लेकिन ऐसा करने के पीछे उनका जरूर कोई रीजन होगा। मेरी मॉम ने मुझे अकेले बड़ा किया है, वो एक ग्रेट मदर है। येतिंग बोला, लेकिन तुम्हारी मॉम तो तुम्हारी कभी केयर नहीं करती। तो याओ कहती है, ऐसा नहीं है, बस उन्हें अपना प्यार एक्सप्रेस करना नहीं आता, वरना इस दुनिया में कोई मदर ऐसी नहीं है जो अपनी बेटी से प्यार ना करती हो। वो भी जरूर मुझसे बहुत प्यार करती है और वो मुझे घर से निकालना भी नहीं चाहती होंगी। फिर येतिंग कहता है, खैर अभी हमें इस बारे में बात नहीं करनी चाहिए। फिर याओ बोली, कहीं मेरा यहाँ रहना गलत तो नहीं होगा, क्योंकि अब तुम यूनिंग के फियांसे हो। इस पर येतिंग कहने लगा, मैंने कभी भी जिया फैमिली से प्रॉमिस नहीं किया कि मैं उनकी बेटी से शादी करूंगा, मैं हमेशा से तुमसे प्यार करता हूँ और मैं तुमसे ही शादी करूंगा। याओ बोली, लेकिन तुम्हारी मॉम मुझे लाइक नहीं करती। येतिंग कहने लगा, तो क्या उनकी वजह से मैं तुमसे शादी ना करूँ? इस सब का उनसे कोई लेना देना नहीं। याओ कहती है, लेकिन वो तुम्हारी फैमिली है। येतिंग बोला, तुम भी तो मेरी फैमिली हो। फिर वो उसे हग कर लेता है और उससे कहने लगा, तुम बस अब मेरे साथ रहो और किसी भी चीज के लिए अपने आप को ब्लेम मत करो और मुझे अपनी केयर करने दो। फिर याओ उसे इसके लिए थैंक्स कहती है। तभी येतिंग बोला, ये वो नहीं है जो मैं सुनना चाहता हूँ। ये सुनकर याओ उसे आई लव यू बोलती है। फिर येतिंग उसे फिर से हग कर लेता है और उससे बोला, प्लीज अब तुम रोना मत, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा, तुम अब रेस्ट करो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को बना कर लाता हूँ। लेकिन तभी वो देखता है कि याओ की नाक से ब्लीडिंग हो रही थी, तो वो उससे कहती है, लगता है बारिश में भीगने की वजह से मुझे ठंड लग गई है। फिर येतिंग कहता है, ठीक है कल मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर जाऊंगा। अगली सुबह उनके घर पर यूनिंग आती है तो याओ उससे कहती है, तुम यहाँ क्या कर रही हो? यूनिंग बोली, तुम मुझे देखकर सरप्राइज हो गई। याओ बोली, तुम अंदर कैसे आई? तो यूनिंग कहती है, तुम्हें बताना चाहती हूँ कि मैं येतिंग की फियोन्सी हूँ। इस पर याओ कहती है, वो अब तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहता। तो यूनिंग कहने लगी, हम दोनों की शादी हमारी फैमिलीज ने फिक्स की है, तुम अपने आप को समझती क्या हो? याओ बोली, अब वो मेरा बॉयफ्रेंड है। तभी यूनिंग उसे स्लैप मारने वाली होती है, लेकिन याओ उसे रोककर उसे ही एक स्लैप मार देती है। तो यूनिंग उससे बोली, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे हिट करने की? याओ कहती है, क्योंकि मुझे किसी ने स्ट्रॉन्ग बनना सिखाया था, अब मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ जिसे कोई भी आकर बुली कर सकता है। ये सुनकर यूनिंग बोली, क्या मेरी मॉम ने तुम्हें ये सिखाया था कि तुम उन्हीं की बेटी को हिट करो? याओ बोली, तुमने ही आकर मेरे लिए चीजों को डिफिकल्ट बनाया। फिर यूनिंग कहती है, लगता है तुम्हें सबक सिखाना होगा, तुम एक घटिया लड़की हो और तुम यही डिजर्व करती हो। तभी याओ उससे बोली, अगर तुम मुझसे यहाँ कुछ बात करने के लिए नहीं आई तो मैं यहाँ से जा रही हूँ। ये कहकर वो वहाँ से जाने लगती है। तभी यूनिंग उसे रोककर बोली, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, तुमने मुझसे मेरा प्यार छीनने की कोशिश की है, यहाँ तक कि मुझसे मेरी पोजीशन भी छीनना चाहती हो। तभी याओ उसे धक्का मार देती है, जिससे यूनिंग के सर पर चोट आ जाती है। फिर याओ उसके पास जाकर बोली, मैंने जानबूझकर नहीं किया, लेकिन यूनिंग उसे भी धक्का मार देती है, जिससे याओ वहीं बेहोश हो जाती है। तभी वहाँ पर येतिंग आता है तो यूनिंग उससे कहने लगी, मैंने इसे हिट नहीं किया, ये अपने आप बेहोश हो गई। तो येतिंग कहने लगा, अगर आज इसे कुछ हुआ तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अगले सीन में वो दोनों ही हॉस्पिटल में होती है और वहाँ पर उन दोनों की मॉम आ जाती है। याओ अपनी मॉम को वहाँ देखकर बहुत खुश थी, लेकिन उसकी मॉम तो सिर्फ यूनिंग की तरफ देख रही थी। तभी येतिंग उससे बोला, याओ अभी बेहोश हो गई थी और उसे अभी अभी होश आया है, लेकिन इस पर जियांग कुछ नहीं बोलती।
तभी यूनिंग की मॉम याओ से कहने लगी, याओ याओ तुम हर बार मेरी बेटी को बुली क्यों करती हो? तो याओ याओ बोली, मैंने इसे कुछ नहीं किया। तभी जियांग उससे कहने लगी, एक तो तुमने मेरे भाई को मार दिया और अब तुम इनसे भी आर्गुमेंट करना चाहती हो। ये कहकर वो उसे स्लैप मारने वाली होती है, लेकिन येतिंग उनका हाथ पकड़ लेता है और उनसे बोला, आप याओ याओ की मदर है या फिर यूनिंग की? तभी डॉक्टर उनसे बोली, आप लोग शांत हो जाइए और पहले रिजल्ट चेक कर लो। येतिंग कहता है, I am sorry doctor, आप बताओ रिपोर्ट्स क्या आई हैं? तो डॉक्टर बोली, इसे लास्ट स्टेज में ब्लड कैंसर है। ये सुनकर जियांग कहती है, इन दोनों में से किसको कैंसर है? तो डॉक्टर बताती है कि याओ याओ को। ये सुनकर जियांग को काफी रिलैक्स फील होता है और फिर येतिंग डॉक्टर से बोला, आपको जरूर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, याओ याओ की हेल्थ तो हमेशा से बहुत ठीक थी, क्या आप एक बार फिर से चेक कर सकती है? तभी जियांग अपने आप से कहती है, thank God यूनिंग को कैंसर नहीं था। ये सुनकर येतिंग गुस्से में कहता है, आपको यूनिंग की लाइफ की इतनी फिक्र क्यों है, क्या याओ याओ की कोई लाइफ नहीं है? फिर डॉक्टर उनसे कहती है, एक बार आप लोग मेरी बात सुनो, एक बार मिस जिया यहाँ पर ब्लड डोनेट करने के लिए आई थी और तब हमने इनका बोन मैरो सैंपल लिया था और मुझे लगता है कि आपका बोन मैरो याओ याओ से मैच करता है, हमें जल्द से जल्द याओ याओ को बोन मैरो ट्रांसप्लांट करना होगा। तो मिस जिया क्या आप इन्हें बोन मैरो ट्रांसप्लांट करेंगी? ये सुनकर यूनिंग अपने मन में कहती है, इनका बोन मैरो इसलिए मैच करता है क्योंकि ये इनकी असली डॉटर है, लेकिन अच्छा होगा कि याओ याओ मर जाए। तभी येतिंग याओ याओ से बोला, तुम्हें फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं, मिस जिया जब तुम्हें बोन मैरो देंगी तो तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी। फिर वो मिस जिया से कहता है, जब आपको टाइम हो तो क्या आप बोन मैरो ट्रांसप्लांट के लिए आ सकती हैं? लेकिन मिस जिया बोली, मैं इस लड़की को बोन मैरो डोनेट नहीं करूंगी। तभी डॉक्टर बोली, मिस जिया आप एक बार फिर से सोच लीजिए, आपके बोन मैरो डोनेट करने से किसी की जान बच सकती है। लेकिन मिस जिया बोली, मुझे फर्क नहीं पड़ता किसी की जान बचती है या नहीं। फिर डॉक्टर बोली, लगता है आप लोगों के बीच काफी सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, मैं यहाँ से जाती हूँ, आप लोग अच्छे से बात कीजिए। ये कहकर डॉक्टर वहाँ से चली गई। इसके बाद याओ मिस जिया से बोली, आंटी क्या मैं आपसे पूछ सकती हूँ कि आप मुझसे इतना हेट क्यों करती हैं? तो मिस जिया कहने लगी, तुमने मेरी बेटी को इतनी बार बुली किया है तो तुम्हें उसकी कीमत तो चुकानी होगी, फिर भी तुम मुझसे ये एक्सपेक्ट करती हो कि मैं तुम्हारी जान बचाऊं। येतिंग बोला, आंटी ये किसी की जान का सवाल है। लेकिन मिस जिया बोली, ये मेरी कोई डॉटर नहीं है जिसके जीने या मरने से मुझे कोई फर्क पड़ेगा। तभी जियांग अपने मन में बोली, जो मरने वाली है वो तुम्हारी बेटी है। फिर याओ मिस जिया से बोली, आंटी मैंने यूनिंग को कभी टारगेट नहीं किया, हमारे बीच सिर्फ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं और मैं फिर भी आपसे माफी मांगती हूँ, प्लीज आप मुझे बचा लीजिए, मैं अभी अपनी लाइफ में बहुत कुछ करना चाहती हूँ। ये कहकर वो उनके सामने अपना सर झुका लेती है। फिर येतिंग भी अपना सर झुकाकर उनसे रिक्वेस्ट करने लगता है। तभी यूनिंग येतिंग से बोली, ये लड़की तुमसे कोई प्यार नहीं करती, ये तुम्हारे साथ इसलिए है क्योंकि ये मुझसे जेलस है और ये तुम्हें मुझसे छीनना चाहती है। मॉम अगर आप फिर भी इसे बचाना चाहती है तो मैं कुछ नहीं कहूंगी। तभी उसकी मॉम बोली, तुम ये कैसी नॉनसेंस बातें कर रही हो, मॉम सिर्फ वही करेंगी जो तुम चाहती हो, मैं ऐसी लड़की की जान कभी नहीं बचाऊंगी जिसने मेरी बेटी की हैप्पीनेस छीनी है। ये कहकर वो उसे वहाँ से ले जाती है। उनके जाने के बाद याओ बोली, अब हम क्या करेंगे? तो येतिंग कहता है, तुम फिक्र मत करो, मेरे पास अभी भी एक रास्ता है। फिर वो जियांग से कहने लगा, आप तो इसकी बायोलॉजिकल मॉम है, आपका बोन मैरो जरूर इससे मैच करेगा, प्लीज आप एक बार चेक करवाओ, हो सकता है हमें कोई होप मिले। लेकिन जियांग कहती है, मेरा बोन मैरो इससे मैच नहीं करेगा। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। फिर याओ कहने लगी, मेरी तो मॉम भी मुझे नहीं बचाना चाहती। तो येतिंग बोला, हम कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लेंगे, प्लीज मेरा यकीन करो। ये कहकर वो उसे हग कर लेता है। अगले सीन में येतिंग उसी हॉस्पिटल में बैठा होता है और वो सोच रहा होता है कि वो याओ को कैसे बचाए। तभी वहाँ पर मिस जिया आ जाती है। तो उनसे बोला, आपने अपना माइंड चेंज कर लिया ना, आप याओ को बचाना चाहती हैं। तभी मिस जिया बोली, यूनिंग की कंडीशन भी ठीक नहीं है, तो मैंने उसे एक दिन के लिए हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया है। पता नहीं क्यों लेकिन मैं याओ को बचाना चाहती हूँ, क्योंकि जब मैं यंग थी तब बिल्कुल उसी की तरह दिखती थी, लेकिन है तो वो एक आउटसाइडर ही। यूनिंग तो मेरी खुद की बेटी है, तो मैं उसके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। येतिंग बोला, याओ को मरने भी दे सकती हूँ। फिर मिस जिया कहती है, तुम और मैं दोनों ही एक बिजनेसमैन हैं, तो चलो एक डील करते हैं, तुम मेरी बेटी यूनिंग से एंगेजमेंट कर लो और मैं याओ को बचा लूंगी। ये सुनकर येतिंग बोला, तो आप याओ की लाइफ का सौदा करना चाहती हैं? इस पर मिस जिया बोली, तुम्हारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, तुम जिस दिन मेरी बेटी के साथ एंगेजमेंट करोगे उसके कुछ दिन बाद मैं याओ को बोन मैरो डोनेट कर दूंगी। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। वहीं याओ ने ये सब सुन लिया था। अगले सीन में येतिंग याओ की केयर कर रहा होता है और उससे कहता है, तुम ऑपरेशन के बाद अच्छे से खाना खाना और विंटर्स में गर्म कपड़े पहनना मत भूलना, अपनी हेल्थ की अच्छे से केयर करना। तभी याओ रोते हुए बोली, येतिंग क्या तुम सच में यूनिंग से शादी कर लोगे? इस पर येतिंग कहता है, मेरे लिए तुम्हारी लाइफ से ज्यादा इंपॉर्टेंट और कुछ नहीं है, इसलिए मुझे ये करना होगा। याओ बोली, लेकिन अब तो मेरे पास मेरे अंकल भी नहीं है, तो फिर मैं तुम्हारे बिना क्या करूंगी? मैं तुम्हें फिर से नहीं खोना चाहती, तुम्हारे बिना जीकर मैं क्या करूंगी? ये कहकर वो रोने लगती है। तभी येतिंग उसे चुप कराते हुए बोला, तुम्हारी लाइफ तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। फिर याओ उसे I love you कहती है, तो येतिंग कहता है, I am sorry. याओ कहने लगी, मैं ये नहीं सुनना चाहती। वहीं दूसरी ओर यूनिंग की मॉम उसे बताती है कि येतिंग तुमसे शादी करने के लिए मान गया है। ये सुनकर यूनिंग बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। फिर मिस जिया बोली, देखो तुम कितनी खुश हो, तुम्हारी मॉम तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती है। फिर यूनिंग उन्हें हक कर लेती है। तभी ग्रैंडपा मिस जिया से बोले, तुम याओ के लिए कुछ ज्यादा ही क्रूल हो। तो यूनिंग उनसे कहती है, ग्रैंडपा लगता है आप गलत वार्ड में आ गए, आपको तो याओ के पास जाना चाहिए था। फिर मिस जिया उनसे कहती है, डैड आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत सेल्फिश हूँ, लेकिन मैं यूनिंग की मॉम हूँ और मेरे लिए इसकी हैप्पीनेस से बढ़कर और कुछ नहीं। तभी ग्रैंडपा अपने मन में कहते हैं, लेकिन मैं तो ये सोच रहा हूँ यूनिंग तुम्हारी असली डॉटर है या नहीं। अगले सीन में वो अपने असिस्टेंट से कहते हैं, मैंने तुमसे जो डीएनए टेस्ट करवाने के लिए कहा था उसका रिजल्ट कब तक आएगा? असिस्टेंट कहता है, शायद कल तक। तो ग्रैंडपा बोले, कल तो यूनिंग की एंगेजमेंट पार्टी है, I hope सब कुछ टाइम पर हो जाए। अगले सीन में हम जियांग को देखते हैं जो अपने घर से याओ का सामान निकाल कर बाहर फेंक रही होती है और तभी वहाँ उसे एक एनवेलप मिलता है, जिसे देखकर वो गुस्से में बोली, इस लड़की ने मुझसे पीठ पीछे पैसे छुपा रखे हैं। तभी वो उस पर कुछ लिखा हुआ देखती है, जिसे देखकर उसकी आंखों से आंसू आ जाते हैं, क्योंकि याओ ने पैसे अपनी मॉम के लिए सेव करके रखे थे। अगले सीन में वो याओ के पास जाकर उसे एनवेलप देती है, तो याओ बोली, मॉम मैं जानती हूँ कि मैंने आपके लिए जो पैसे सेव किए हैं वो इनफ नहीं है, लेकिन अगर मैं जिंदा रही तो आपके लिए और पैसे अर्न करूंगी। जियांग बोली, मुझे तुम्हारे पैसे नहीं चाहिए, तुम्हें पता है तुम कितनी अनोइंग हो, तभी येतिंग की मॉम ने तुम्हें एक्सेप्ट नहीं किया। याओ बोली, नहीं वो बहुत अच्छी है। तभी जियांग गुस्से से कहती है, याओ याओ तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि हर कोई अच्छा होता है? जब से तुम पैदा हुई हो तब से मैं तुम्हें डांटती हूँ और पीटती हूँ, लेकिन फिर भी तुमने मेरे लिए पैसे सेव किए। याओ याओ कहने लगी, क्योंकि आप मेरी मॉम है। जियांग अपने मन में कहती है, मैं तुम्हारी मॉम नहीं हूँ। फिर वो अपना हाथ उससे छुड़ा लेती है और उससे बोली, पहले तुम अपनी अच्छे से केयर करो, तुम्हें इस तरह मरना नहीं है।
वरना तुम्हारे अंकल मेरे ड्रीम में आकर मुझे डांटेंगे। ये सुनकर याओ याओ बहुत खुश हो जाती है और उनके हाथ में वो एनवलप दे देती है। फिर उससे बोली, आप इसे रखो वरना अंकल मुझे भी डांटेंगे। इसके बाद जियांग वो एनवलप लेकर वहाँ से चली जाती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि यूनिंग एक आदमी को पैसे देती है और उससे जियांग को मारने के लिए कहती है। तो वो आदमी कहता है, आप फिक्र मत करो, मैं सब कुछ अच्छे से करूँ और कोई भी आप पर डाउट नहीं करेगा। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद यूनिंग के डैड बोले, तुम तो मुझसे भी ज्यादा क्रूल हो, जब याओ हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होगी तब मैं उसको और उसकी मॉम को सिटी से बाहर भेज दूंगा, तो फिर तुम्हें उसे मारने की क्या जरूरत है। इस पर यूनिंग कहती है, डैड लगता है आपने अभी तक लेसन नहीं सीखा, अगर वो जिंदा रही तो फ्यूचर में फिर से हमारे लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती है, तो उन्हें मार देना ही बेटर होगा। तभी वहाँ पर जियांग आ जाती है और यूनिंग से कहती है, मैं यहाँ अपनी बेटी से मिलने आई हूँ। यूनिंग बोली, मैं तुम्हारी डॉटर नहीं हूँ। जियांग कहती है, यूनिंग तुम ऐसा क्यों कह रही हो, क्या मैंने कुछ गलत किया है? तो यूनिंग बोली, मैं तुम्हें कितनी बार बता चुकी हूँ कि तुम मेरी मदर नहीं हो। जियांग बोली, तुम ऐसा कैसे कह सकती हो? यूनिंग प्लीज तुम बुरे काम करना बंद कर दो और याओ को माफ कर दो, जब वो ठीक हो जाएगी तब मैं उसे अपनी लाइफ से निकाल दूंगी। तभी यूनिंग उसके हाथ से वो एनवलप छीन लेती है और उसे देखकर बोली, ये पैसे तुम्हारे लिए याओ ने सेव किए हैं, इतने से पैसों से तुम क्या कर पाओगी? तो जियांग बोली, तुम्हें पता है याओ ने कितने सालों से मेहनत करके मेरे लिए पैसे सेव किए हैं। तो यूनिंग कहती है, वो गरीब भी तो तुम्हारी वजह से ही है, तो मेरा इससे कोई लेना देना नहीं। ये कहकर वो उन पैसों को फाड़ कर फेंक देती है। फिर जियांग रोते हुए उन पैसों को उठाने लगती है। तभी यूनिंग उससे बोली, जब याओ को ये बात पता चलेगी कि तुमने उससे उसकी एक ब्राइट लाइफ छीनी है, तब भी क्या वो तुम्हें सपोर्ट करना चाहेगी? ये सुनकर जियांग चुपचाप वहाँ से चली जाती है। इसके बाद यूनिंग उस आदमी के पास कॉल करती है और उससे बोली, तुम्हें ज्यादा पैसे चाहिए? जियांग अभी भी बाहर गई है, उसे मार डालो। अगले सीन में जियांग वहाँ से जा रही होती है। तभी वो आदमी एक चाकू से उस पर अटैक कर देता है, लेकिन याओ उसे बचाने के लिए बीच में आ जाती है और वो चाकू उसे लग जाता है। फिर जियांग रोते हुए वहाँ डॉक्टर को बुलाने लगती है। अगले सीन में वो डॉक्टर से कहती है, याओ अब कैसी है? तो डॉक्टर बोली, इसे इमीडिएटली सर्जरी की जरूरत है वरना इसकी जान जा सकती है, लेकिन आज तो मिस जिया की बेटी की एंगेजमेंट पार्टी है, तो वो यहाँ इन्हें बोन मैरो डोनेट करने नहीं आएंगी। तभी याओ उससे बोली, मॉम आप फिक्र मत करो, हम किसी को इंसिस्ट थोड़ी कर सकते हैं। जियांग कहती है, उसे आना होगा। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है और फिर याओ भी अपनी मॉम के पीछे पीछे चली गई। अगले सीन में हम देखते हैं कि यूनिंग और येतिंग की एंगेजमेंट हो रही होती है और मिस जिया वहाँ सब लोगों से कहती है, आज मैं अपनी प्रिंसेस को येतिंग को देने जा रही हूँ। ये सुनकर वहाँ खड़े लोग बोलने लगे, येतिंग तो उस पुअर लड़की से प्यार करता था, फिर ये यूनिंग से शादी क्यों कर रहा है? इसके बाद येतिंग वेडिंग रिंग निकालता है, लेकिन तभी वहाँ पर जियांग आ जाती है और अपने घुटनों पर बैठकर बोली, मिस जिया प्लीज याओ याओ को बचा लो। अभी वहाँ पर याओ याओ भी आ जाती है और जियांग से कहने लगी, मॉम प्लीज उठ जाओ। फिर मिस जिया उनसे बोली, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? जियांग कहती है, तुमसे भीख मांगती हूँ, प्लीज याओ याओ को बचा लो। मिस जिया कहने लगी, मैंने तुमसे कहा तो था एंगेजमेंट पार्टी के बाद मैं इसे बोन मैरो डोनेट कर दूंगी, तो तुम इतना भी वेट नहीं कर सकते क्या? इस वक्त मैं अपना ऑपरेशन करवाऊं? और इसकी कंडीशन अगर इतनी ही खराब थी तो ये यहाँ कैसे आ गई? तभी जियांग रोते हुए कहती है, क्योंकि किसी ने इस पर चाकू से अटैक कर दिया।
और डॉक्टर ने कहा है कि इसे इमीडिएटली सर्जरी की जरूरत है। फिर येतिंग याओ के पास जाता है। उन्हें देखकर कुछ लोग बात करने लगते हैं कि ये वही लड़की है ना जिससे येतिंग प्यार करता था, लगता है इसने अभी तक इस लड़की से गिव अप नहीं किया। फिर यूनिंग रोते हुए अपने मॉम से बोली, मॉम ये फिर से मेरी हैप्पीनेस छीनने आ गई। फिर यूनिंग उनसे बोली, तुम यहाँ मेरी बेटी की एंगेजमेंट रोकने आ गई, इसका मतलब है कि तुम अभी नहीं मरने वाली, इन दोनों मदर और डॉटर को यहाँ से बाहर फेंक दो। फिर जियांग उसके पैरों में गिरकर कहती है, मैं झूठ नहीं बोल रही, प्लीज मेरी बेटी को बचा लो। तो मिस जिया बोली, मैं अपनी बेटी की एंगेजमेंट छोड़कर तुम्हारी बेटी को क्यों बचाऊं, मुझे कोई एक रीजन दो। जियांग बोली, क्योंकि याओ तुम्हारी डॉटर है, क्या ये रीजन तुम्हारे लिए काफी नहीं है? ये सुनकर याओ उनसे बोली, मॉम आप ये कैसी नॉनसेंस बातें कर रही हैं, प्लीज आपको ये सब करने की कोई जरूरत नहीं। तभी जियांग मिस जिया से कहती है, यूनिंग तुम्हारी डॉटर नहीं है। तभी यूनिंग उसे थप्पड़ मार देती है और उससे कहने लगी, पहले याओ के अंकल ने यहाँ आकर यही झूठ बोला और अब तुम भी वही कर रही हो, मॉम आप तो इनका यकीन नहीं करेंगी ना? तो उसकी मॉम कहती है, हाँ मैं सिर्फ तुम पर यकीन करूंगी, ये पुअर लड़की मेरी डॉटर बनने के लायक नहीं है। फिर जियांग बोली, प्लीज एक बार मेरा यकीन कर लो। तो याओ उससे कहती है, मॉम आप मुझे बचाने के लिए ये सब मत करो। तो जियांग उससे बोली, प्लीज मुझे माफ कर दो, मैंने कभी तुम्हारे साथ अच्छा बिहेव नहीं किया। याओ कहती है, मॉम आपको अपनी बेटी से माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं, मुझे कोई रिच मदर नहीं चाहिए, आप मुझसे प्यार करें मेरे लिए इतना ही काफी है। फिर यूनिंग अपनी मॉम से कहती है, मॉम ये लोग मेरी वेडिंग में सीन क्रिएट कर रहे हैं। ये सुनकर मिस जिया उनसे बोली, तुम्हें रोना है तो बाहर जाकर रो, अगर तुम लोगों ने ये सब कंटिन्यू रखा तो मैं इसे बोन मैरो डोनेट नहीं करूंगी। ये सुनते ही येतिंग उनके सामने घुटनों पर बैठ जाता है और उनसे कहता है, प्लीज आंटी ऐसा मत करना, प्लीज याओ को बचा लो। फिर जियांग उससे कहती है, अगर तुमने इसे नहीं बचाया तो एक दिन तुम्हें रिग्रेट होगा। तो मिस जिया कहती है, रिग्रेट नाम का वर्ड मेरी डिक्शनरी में नहीं। तभी वहाँ उसके ग्रैंडपा आकर बोले, लेकिन तुम्हें डेफिनेटली रिग्रेट होगा, मैं पर्सनली हॉस्पिटल जाकर ये रिपोर्ट्स लेकर आया हूँ। मिस जिया बोली, कौन सी रिपोर्ट्स? ग्रैंडपा कहते हैं, मैंने तुम्हारा और याओ का डीएनए टेस्ट करवाया था, तुम खुद ही इसे चेक कर लो। ये कहकर वो उन्हें रिपोर्ट्स को देते हैं और यूनिंग उनसे रिपोर्ट्स को छीनने की कोशिश करती है। फिर वो देखती है कि वो डीएनए टेस्ट पॉजिटिव आया था, जिसे देखकर वो अपने आप से बोली, क्या याओ सच में मेरी बेटी है? तभी जियांग कहने लगी, 20 साल पहले मैं मिस्टर हान की लवर थी, मैं और मिस जिया सेम टाइम पर प्रेग्नेंट थे, लेकिन मिस जिया के लिए उसने मुझे छोड़ दिया और मुझसे अबॉर्शन करवाने के लिए कहा, क्योंकि मिस जिया बहुत अमीर थी इसलिए वो उसे नहीं छोड़ना चाहता था, इसलिए मैं इनसे बहुत नफरत करती हूँ और इसीलिए मैंने हमारी डॉटर्स को एक्सचेंज कर लिया ताकि मेरी बेटी को एक अच्छी लाइफ मिले और मिस जिया की बेटी को मेरे साथ एक पुअर लाइफ जीनी पड़े। मिस जिया बोली, इसका मतलब यूनिंग तुम्हारी बेटी है और याओ मेरी। जियांग कहती है हाँ, और यूनिंग की बॉडी पर एक बर्थ मार्क भी है। तभी यूनिंग गुस्से में उसे मारने के लिए जा रही होती है, लेकिन येतिंग उसे रोक देता है। तभी मिस जिया उससे कहने लगी, तुम मजाक कर रही हो ना, तुम मेरी बेटी को एक्सचेंज करना चाहती हो। जियांग कहती है नहीं। फिर मिस जिया कहती है, इसका मतलब मैं अपनी बेटी को मारने वाली थी, वो भी किसी और की बेटी को बचाने के लिए। यूनिंग रोते हुए बोली, मॉम मैं किसी और की बेटी नहीं हूँ, मैं आपकी बेटी हूँ। मिस जिया बोली, क्या तुम ये बात पहले से जानती थी? तो यूनिंग बोली, मॉम मैं 20 साल तक आपके साथ रही हूँ, मैं जिया फैमिली की प्रिंसेस हूँ, आप मुझे यहाँ से बाहर तो नहीं निकालेंगे ना? तभी उसकी मॉम उसे स्लैप मार देती है और उससे कहती है, तुम मेरी बेटी को मारना चाहती थी। फिर यूनिंग कहती है, मॉम आपने मुझे हिट किया, वो भी इस लड़की की वजह से।
काश ये पहले ही मर जाती। फिर उसकी मॉम सिक्योरिटी से बोली, इस लड़की को मेरी आंखों के सामने से ले जाओ, ऐसी लड़की मेरी बेटी नहीं हो सकती। फिर सिक्योरिटी गार्ड्स उसे वहाँ से बाहर निकाल देते हैं। इसके बाद याओ भी वहाँ से भाग जाती है और अगले सीन में वो एक बिल्डिंग से कूदने जा रही होती है। तभी सभी लोग उसे रोकने के लिए आ जाते हैं। तो यूनिंग कहती है, कोई भी मेरे पास मत आना। तभी मिस जिया बोली, प्लीज मेरे साथ हॉस्पिटल चलो, मैं तुम्हें बोन मैरो डोनेट करूंगी। तो याओ बोली, लेकिन अब मुझे इसकी जरूरत नहीं है। जियांग बोली, पागल लड़की ये तुम कैसी बातें कर रही हो? तो जियांग कहती है, 20 साल तक मैं एक झूठी लाइफ जीती रही, यहाँ तक कि मेरा नाम भी फेक है, मेरे पास कोई बर्थ मार्क नहीं है, मैं कोई शाइनिंग स्टार नहीं हूँ। तभी येतिंग कहता है, तुम मेरी लाइफ में स्टार हो। फिर मिस जिया बोली, अगर तुम्हें ये नाम पसंद नहीं है तो हम तुम्हारा नाम चेंज कर देंगे। फिर याओ बोली, मॉम इस सब में आपकी गलती है, आपने मुझे बड़ा किया, लेकिन आप मेरी मदर नहीं है। पिछले 20 सालों तक मुझे ये लगता रहा कि मैं एक बुरी लड़की हूँ और इस वजह से आप मुझसे इतना हेट करती हो, लेकिन आज मुझे पता चला मैं तो आपकी बेटी ही नहीं हूँ। इस पर जियांग कहती है, लेकिन अब मैं तुम्हें अपनी बेटी मानती हूँ। याओ बोली, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए। येतिंग बोला, लेकिन मेरा क्या, क्या तुम मुझे भी नहीं चाहती? याओ कहती है, I am sorry. येतिंग बोला, लेकिन मैं ये नहीं सुनना चाहता। याओ कहती है, लेकिन मैं अब थक चुकी हूँ, अब मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये कहकर वो बिल्डिंग से कूद जाती है और वो तीनों उसे रोकने के लिए उसके पीछे भागते हैं। अब अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि यूनिंग अपने अंकल के पास पहुंच गई है। उसे देखकर उसके अंकल उसके पास आते हैं और उससे कहते हैं, तुम यहाँ क्या कर रही हो? फिर से किसी ने बुली किया? याओ कहती है, नहीं। अंकल कहते हैं, फिर तुम रो क्यों रही हो? तो याओ कहती है, अंकल आप मुझे ये बताओ क्या सच है और क्या झूठ? तो उसके अंकल बोले, ये तुम मुझसे कैसा क्वेश्चन पूछ रही हो? तुम्हारे अंकल को तो बुक पढ़े हुए भी काफी दिन हो गए हैं, लेकिन जो मैं प्यार तुम्हें देना चाहता हूँ वो सच है और मैं तुम्हें हमेशा खुश देखना चाहता हूँ, भले ही तुम्हारी मॉम कुछ भी कहे। चलो अब तुम वापस जाओ। याओ बोली, लेकिन अब मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो उसके अंकल बोले, जब तुम अपने अंकल को याद करो तो स्टार्स की तरफ देखना, चलो अब वापस जाओ, जो लोग तुमसे प्यार करते हैं वो तुम्हारा वेट कर रहे होंगे। ये कहकर उसके अंकल वहाँ से चले जाते हैं और फिर याओ बहुत ज्यादा रोने लगती है। अब हम देखते हैं कि याओ को होश आ जाता है और उनसे बोली, I am sorry, मैंने आप लोगों को इतना वेट करवाया। फिर वो येतिंग से I love you कहती है और येतिंग उसे किस कर देता है। इसी के साथ ही इस ड्रामा की हैप्पी एंडिंग होती है। आपको ये ड्रामा कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताना और ऐसे ही नए चाइनीज ड्रामास देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.